Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, नया चैप्टर और आखिरी चैप्टर। जी हाँ, Class 6 Geography का चैप्टर, चैप्टर है India Climate Vegetation and Wildlife. मतलब अब क्या है कि आप India के Climate को देखोगे, Vegetation को देखोगे और Wildlife को। Climate क्या क्वेश्चन मार्क, Vegetation क्या क्वेश्चन मार्क और Wildlife क्या है क्वेश्चन मार्क। चलो समझाता हूं, सिंपल करते हैं इस चीज को आपके लिए। तो देखो, जैसे आपको पता है कि हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं, पहला Video लेक्चर जो होता है हमारा एक इंट्रोडक्टरी Video लेक्चर होता है, जिसमें मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाता हूं चैप्टर की थीम से कि चैप्टर की थीम क्या है, हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं चैप्टर में, चैप्टर किस बारे में है, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे इस Video लेक्चर में। अब आप चैप्टर की हेडिंग को समझने की कोशिश करो, ठीक है, अंडरस्टैंड दी हेडिंग। तो यहां पे क्या लिखा है हेडिंग में, India Climate Vegetation and Wildlife, तीन शब्द हैं तो हम तीनों शब्द यहां लिख लेते हैं, Climate Vegetation and Wildlife, तीनों शब्द लिख लिए हमने यहाँ पे। अब देखो क्या है, मैं अगर आपसे कहूं कि Climate क्या होता है, मतलब वहां पे किस तरह का वातावरण है, ठीक है, वहां पे, अ, अ, ठंड रहती है, वहां पे गर्मी रहती है, वहां पे क्या होता है, बारिश बहुत ज्यादा होती है या फिर सूखा पड़ा रहता है, सब कुछ, वो Climate हो गया। Vegetation मतलब क्या है कि वहां पे पेड़ पौधे किस तरह के हैं, ठीक है, वहां पे किस तरह के पेड़ पौधे, बहुत घने पेड़ पौधे होते हैं, बहुत डेंस Vegetation होता है कि इस पास, जैसे डेजर्ट में हम क्या देखते हैं कि वहां का Vegetation बहुत लो होता है, होते ही नहीं वहां पे पेड़ पौधे, कैक्टस वैक्टस होते हैं दो चार बस, ठीक है। फिर उसके बाद में अगर आप बात करें Wildlife की, तो वहां पे जानवर क्या होते हैं, ठीक है, वहां पे किस किस तरह के एनिमल्स देखने को मिलते हैं, वो Wildlife हो गया, ठीक है। अब ये तीन चीजें हैं, अगर मैं आपसे कहूं कि तीनों चीजें आपस में इंटर रिलेटेड होती है तो आप बोलोगे कैसे, तो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका जो है कि तीनों चीजें इंटर रिलेटेड होती है तो कैसे होती है, एक्सप्लेन करो। अब देखो क्या है कि हम India के पर्सपेक्टिव से देखेंगे कि India में क्या-क्या Climate है, अ, मतलब किस तरह का Climate है, कैसा Vegetation है और कैसा, अ, Wildlife है। तो यहां पे आप इंटर रिलेट ऐसे करो, देखो कि अब हिमालयाज है, India का पार्ट है, ठीक है। अब हिमालयाज में कैसा Climate रहता है आपको पता है, ठंडा रहता है सब कुछ, ठीक है, कोल्ड Climate रहता है। अब उस कारण से वहां का जो Vegetation होगा वो Vegetation कैसा होता है, जैसे आपने देखा होगा क्रिसमस ट्री होता है ये, ठीक है, ये क्रिसमस ट्री टाइप से जैसे कोनिफेरस Vegetation देखने को मिलेगा, पेड़ पौधे ऐसे देखने को मिलेंगे। अब क्योंकि Climate वहां का ठंडा रहता है तो वहां पे जानवर भी कैसे रहेंगे, तो आप देखोगे पोलार बियर वहां पे मिल जाएंगे आपको, ठीक है, पोल नहीं है लेकिन फिर भी पोलार बियर मिल जाएंगे, व्हाइट टाइगर जो ठंडे एरिया में रह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में जैसे variety of sheep, goat, yak वगैरह जो होते हैं तो वो सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो आप समझो कि Climate के ऊपर डिपेंड करा वहां की Wildlife कैसी रहेगी, Vegetation कैसा रहेगा, ये सारी चीजें। एक और एग्जांपल लो, जैसे डेजर्ट है तो डेजर्ट में आप देखते हो हॉट एंड ह्यूमिड Climate, बहुत ज्यादा गर्मी होती है, सारी चीजें होती है, पानी नहीं होता है, तो पानी नहीं है, गर्मी है, तो उस कारण से Vegetation कैसा होता है, बहुत स्पार्स Vegetation होता है, ठीक है। अ, कैक्टस के दो चार पेड़ इधर उधर मिलेंगे, कहीं बबूल का पेड़ मिल गया क्योंकि उसकी पत्ती छोटी है, तो अडेप्टेबल रहता है Vegetation. Climate और Vegetation में रिलेशन रहता है। अब क्योंकि वहां पे बहुत गर्मी रहती है, खाने पीने को कुछ रहता नहीं, तो जानवर भी वहां कैसे रहते हैं, रेप्टाइल्स ज्यादा देखने को मिलेंगे। तो वहां पे आपको स्कॉर्पियो देखने को मिलेगा, ठीक है, स्कॉर्पियन जो होते हैं, छोटे छोटे बिच्छू जो होते हैं वो। फिर उसके बाद में आपको क्या देखने को मिलेगा, लिजर्ड देखने को मिलेगी, तरह तरह की स्नेक्स देखने को मिलेंगे, फॉक्स देखने को मिलेगी, कैमल, कैमल अब क्या है, तो कैमल को पता है कि भैया अपने को पानी वानी कम पीना रहता है, तो अपन चलो कहाँ, डेजर्ट में। तो इस तरह से Climate पे Vegetation, Wildlife, ये सारी चीजें डिपेंड करती है। इंटर रिलेशन आया समझ में? तो यही चैप्टर है हमारा पूरा कि हम India के पर्सपेक्टिव से देखेंगे कि India में कैसा Climate है, ठीक है, कैसा Vegetation है, क्या पेड़ पौधे हैं और कैसी Wildlife है। अब अगर कहीं पे Vegetation अलग है तो वो क्यों है, वो Climate पे डिपेंड करेगा, क्योंकि वहां पे Climate अलग है, वहां पे Vegetation वैसा है तो वहां पे Wildlife वैसी होगी, वहां पे जानवर वैसे होंगे, ठीक है। अब देखो क्या है, तो Vegetation में, Wildlife में पूरे जितने भी प्रकार के हाथी, घोड़े, ठीक है, कुत्ता, बिल्ली, चूहा, शेर, मेंढक, सब जो है तो वो डिपेंड करता है Climate के ऊपर। ये जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस इस चैप्टर में आपको जानने को मिलेगा। सिक्स क्लास की Geography अगर आप समझोगे ना इन डिटेल, तो वह ऐसा है कि जो जीवन भर Geography पढ़ता है इंसान, तो उसके लिए क्या बता देते हैं आपको, बेसिक बेसिक फीचर्स बता देते हैं सिक्स क्लास में, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप पूरी क्या है इन्वायरमेंट वाली Geography देखने को मिलेगी, समझ में आएगी कि India में किस तरह से क्या क्या Climate है, क्या इन्वायरमेंट है, क्या Wildlife है। फाइन। अब एक जैसे यहाँ पे एक टर्म, टर्मिनोलॉजी है, इसे हम क्लियर करते हैं, वेदर वर्सेस Climate. एक चीज और समझ लो, यहाँ पे क्या होता है, यूजुअली सिक्स क्लास में है बोल के आ, कि अभी इन्हें इतना जानने की जरूरत नहीं है और टीचर्स आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन मैं आपको कुछ चीजें एक्स्ट्रा भी बताऊंगा। क्यों? क्योंकि ये यहीं पे आपकी फाउंडेशन बनेगी, और एक बार फाउंडेशन मजबूत बनेगी तभी तो आप एक बड़ी बिल्डिंग बना पाओगे उस पर। तो उस सेंस में क्या है कि आपको एक्स्ट्रा चीजें मिलेगी तो वो डाइजेस्ट करना सीख लेना। फाइन। आगे देखो क्या है, वेदर वर्सेस Climate. अब ये दो शब्द है, वेदर है और एक Climate है। तो वेदर का मतलब क्या होता है कि जैसे हम देखते हैं आज सुबह बड़ा अच्छा प्लेजेंट वेदर है, ठीक है, शाम में क्या है वेदर खराब हो गया भैया, बहुत आंधी तूफान चल रहे हैं। तो weather day to day phenomena होता है, मतलब जो हर दिन बदल सकता है, हर टाइम बदल सकता है, वो वेदर हो गया। Climate जो है तो Climate क्या होता है, prolonged situation over a specific area, मतलब एक स्पेसिफिक एरिया पे लंबे समय तक किसी प्रकार का अगर एक सिचुएशन देखने को मिलता है तो वो Climate. जैसे डेजर्ट का Climate क्या होता है, हॉट होता है बहुत ज्यादा, ठीक है, हॉट एंड ड्राई होता है। फिर वहीं पे आप रेन फॉरेस्ट का Climate देखोगे, रेन फॉरेस्ट क्या होता है, मतलब जहां बहुत ज्यादा बारिश होती है ना, तो जंगल होते हैं। जैसे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, तो वहां पे क्या है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स पे हो सकता है कि हॉट भी हो और हॉट होने के साथ साथ ह्यूमिड हो, मतलब नमी हो, क्योंकि पानी बहुत गिर रहा है वहां पे। तो इस तरह से क्या है कि Climate एक लॉन्ग पीरियड के ऊपर जो इस तरह का सस्टेन्ड क्लाइमेटिक कंडीशंस देखने को मिलती है वो Climate हो जाएगा, और वेदर रोज बदलने वाली चीज है, डे टू डे फिनोमिना है, ठीक है। अब ये चैप्टर की थीम बताई है मैंने आपको। अब देखते हैं हम चैप्टर में पढ़ने क्या क्या वाले, what we are going to study in this chapter. पूरे चैप्टर में हम क्या क्या पढ़ेंगे, क्या क्या चीजों को पढ़ने वाले हैं। तो देखो यहाँ पे समझो, तो सबसे पहले हम सीजन्स पढ़ेंगे। अब देखो तीनों पिलर हैं ये, ठीक है। तो Climate की अगर बात करें तो हम Climate में ये सब कुछ देखेंगे कि सीजन्स कौन कौन से हैं। हॉट वेदर सीजन है, ठीक है, कोल्ड वेदर सीजन है। अब हॉट वेदर सीजन मतलब समर, कोल्ड वेदर सीजन मतलब विंटर, तो समर और विंटर के बारे में पढ़ेंगे। तो हम इन डिटेल जैसे आपकी बुक में टॉपिक्स दिए वैसे एक एक टॉपिक एक एक वीडियो लेक्चर लेके चलते चलेंगे। साउथ वेस्ट मानसून सीजन है, सीजन ऑफ रिट्रीटिंग मानसून, तो मतलब साउथ वेस्ट मानसून सीजन है जो मानसून होता है, बारिश होती है ना, वो वाला सीजन। रिट्रीटिंग मानसून मतलब ऑटम वाला, जब बारिश जाती होती है, ठीक है, बाय कर देना बारिश को। तो सारे सीजन्स पढ़ेंगे, वो Climate का पार्ट हो जाएगा। फिर हम पढ़ेंगे Vegetation के बारे में। तो Vegetation मतलब पेड़ पौधे। तो अब पेड़ पौधे में क्या आ जाएगा? तो पेड़ पौधे में tropical rain forest, tropical deciduous, thorny bushes, mountain vegetation और मैंग्रोव फॉरेस्ट। तो ये अलग अलग तरह के जो Vegetation मतलब ये जो फॉरेस्ट सेकंड वाला जो पिलर है, तो इसे समझेंगे हम Vegetation में। क्लियर है? तो Vegetation पढ़ेंगे हम, सारे फॉरेस्ट को समझेंगे। अब, अब देखो जब फॉरेस्ट पढ़ रहे हो तो एक सवाल ये भी उठता है कि फॉरेस्ट पढ़ना क्यों है, क्यों फॉरेस्ट की जरूरत क्या है? बहुत ज्यादा जरूरत है। तो वाई आर फॉरेस्ट नेसेसरी, इस टॉपिक को समझेंगे हम कि फॉरेस्ट की जरूरत क्या है, वो इस वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। फिर अल्टीमेटली जो लास्ट में हमारा लास्ट पिलर है चैप्टर का, क्या है वो? वो है Wildlife, सीधे Wildlife जो है। तो Wildlife में हम देखेंगे किस प्रकार के हाथी, घोड़े, चूहा, शेर, बिल्ली, मेंढक, ठीक है, खरगोश, जो भी है देश में, वो कहाँ क्या है, क्यों पाया जाता है, वो सारा सब कुछ Wildlife में आ जाएगा। और लास्ट में हम पढ़ेंगे NCERT सॉल्यूशंस, ठीक है, ताकि मतलब थ्योरी तो पढ़ ली, क्वेश्चंस जो बचे रहेंगे तो उन्हें हम NCERT सॉल्यूशंस में कंप्लीट करेंगे। आया समझ में? So this is the framework of the chapter, what we are going to study in this chapter, ठीक है। पूरा मैंने आपको बता दिया, हम ये, ये सारे टॉपिक्स कवर करने वाले हैं, थीम समझा दिए। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में स्टार्ट करते हैं चैप्टर सीजन्स इन India के साथ में। तो पहला हम पढ़ेंगे कोल्ड वेदर सीजन को। क्लियर है यहां तक? किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. एक और इंपॉर्टेंट चीज कि Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, आपने Geography पढ़ा, Geography के अलावा भी जैसे सोशल साइंस के दूसरे, अ, जो बुक्स हैं आपके, वो, अ, साइंस है, मैथ्स है, हिंदी है, इंग्लिश है, जो भी पढ़ना है, और अभी ही नहीं, अभी सिक्स में हो ना, ट्वेल्थ तक पढ़ोगे पूरी क्लास तक, तो जब तक पढ़ोगे तब तक का सारा मटेरियल Magnet Brains पे आपको मिल जाएगा। आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस अपना बढ़िया मोबाइल, लैपटॉप, टैबलेट जो भी है उसमें वीडियो लेक्चर लगाना है, पढ़ना है, सिलेबस कंप्लीट करना है। और एक चीज कर लेना छोटी सी, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइएगा, ठीक है, Magnet Brains के बारे में, और उन्हें भी बताइए कि कितनी बड़ी फैमिली हम बना सकते हैं जहां पे हम फ्री एजुकेशन को प्रमोट कर सकते हैं। फाइन, uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कोल्ड वेदर सीजन्स और विंटर के बारे में। कोल्ड वेदर सीजन्स और विंटर। अब देखो इस टॉपिक को देख के आपको क्या समझ में आता है, वही समझ में आता है जो हमने पिछले वीडियो में बताया था। मैंने आपको बताया था India में चार सीजन होते हैं, चारों सीजन को हम क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। ये जो हमारा चैप्टर है, चैप्टर क्या है, India climate, vegetation and wildlife. तो Climate वाला जो पिलर है ना, हम उसे डिस्कस करेंगे कि Climate में क्या चीजें हैं, किन चीजों को हमें पढ़ना है। तो यहां पे अगर आप देखते हो तो क्या दिखा है, कोल्ड वेदर सीजन, मतलब विंटर सीजन ऐसा सीजन होता है जिसमें क्या होता है, विंटर सीजन ऐसा सीजन होता है जिसमें आपको वेदर कैसा मिलेगा, सब कुछ ठंडा मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर क्या होता है, रिलेटिवली गिर जाता है। अभी देखो एक इंपॉर्टेंट बात मैं बताता हूं, हो सकता है आप लोग डिसएग्री करो, लेकिन ये जो चार सीजन वाला कंसेप्ट है ना India में, ये चार सीजन होते नहीं है India में। India में छह सीजन होते हैं। अब होता है क्या है यूजुअली कि यूरोपियंस आए, उन्होंने India में एजुकेशन सिस्टम डाल के गए, एजुकेशन सिस्टम डाल के गए, उन्होंने यूरोप के हिसाब से यहाँ भी चार सीजन दे गए, और तब से हम घिसा पिटा सिस्टम चला रहे हैं चार सिस्टम का, चार सीजन का। हमारे यहाँ छह सीजन होते हैं, हर दो महीने के वेरिएशंस पे क्या होता है, Climate में चेंज देखने को मिलता है। पर अफसोस लो, अ, मतलब पढ़ाया नहीं जाता है। अब बुक में भी चार ही सीजन दिए हैं, क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो अब ये चार सीजन जो है तो इन्हें समझो जरा। पहला विंटर सीजन है जैसे, ठीक है। अब विंटर सीजन में क्या है, the sunrays do not fall directly in the region. Winter season में ये होता है कि सनरेज जो होती है वो डायरेक्टली इन द रीजन मतलब क्या India पे नहीं आ रही होती है। अब देखो, आप बोलोगे सनरेज और ये क्या कंसेप्ट है, तो एक बात बताता हूं मैं आपको। चैप्टर में जब हमने मोशंस ऑफ द अर्थ वाला जो चैप्टर पढ़ा था हमने, तो मोशंस ऑफ द अर्थ वाले चैप्टर में मैंने आपको बहुत अच्छी तरह से बताया था। ये मत बोलना कि सर समझ में नहीं आया, पता नहीं है, ठीक है। पूरे एफर्ट्स लगाए थे, मैंने आपको समझाया था कैसे रोटेशन होता है, कैसे रेवोल्यूशन होता है, रोटेशन और रेवोल्यूशन के कारण कैसे दिन और रात होता है। तो अब क्या होता है कि India आप देखोगे नदर्न हेमिस्फीयर में, अब नदर्न हेमिस्फीयर में तो क्या होता है, विंटर्स के टाइम पे सनरेज जो रहती है, तो विंटर्स के टाइम पे डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन कहां जा रही होती है, सदर्न हेमिस्फीयर में जा रही होती है। मतलब ऑस्ट्रेलिया में लोग समर बनाए रहे होते हैं उस समय, बताया था ये। तो उस सेंस में क्या है कि India में डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन नहीं आ रही है, तो the sunrays do not fall directly in the region. ये एक्सप्लेन वाला पार्ट ही चल रहा है, इसे समझते चलना, ठीक है। तो the sunrays do not fall directly in the region, तो इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि जो अमाउंट ऑफ हीट रिसीव्ड होती है वो क्या होती है, लेस होती है। कहां पे, India में और पूरे के पूरे नदर्न हेमिस्फीयर में, as compare to the amount of heat which the northern hemisphere receives in summer season, ठीक है। जब गर्मियों के दिन में जितनी सनरेज आ रही होती है उसकी अपेक्षा में कम सनरेज आती है। अब जब कम सनरेज आएगी तो दिखती बात है कि टेम्परेचर बढ़ेगा या घटेगा, टेम्परेचर घटेगा। अब जब टेम्परेचर घट जाता है तो क्या होता है, कोल्ड वेदर बन जाता है ना, पूरा चारों तरफ ठंडा रहता है सब कुछ, तो कोल्ड वेदर सीजन बन जाता है, उसे हम विंटर कहते हैं। ये पहला सीजन है, इंपॉर्टेंट है। देखो जैसा जैसे टॉपिक दिए वैसे वैसे एक एक टॉपिक में एक एक वीडियो लेक्चर में हम एक एक सीजन को समझते चलेंगे, ठीक है। आप बोल सकते हैं चारों जोड़ सकते थे, लेकिन उससे ये होगा कि आप फिर कंफ्यूज हो जाओगे बाद में। तो विंटर सीजन आया समझ में। अब जैसे यहाँ पे क्या लिखा है, as a result the temperature are quite low in northern India. अब नदर्न India में और भी ज्यादा क्या हो जाती है, uh, ये जो नदर्न India लिखा ना तो हर चीज के पीछे कारण होता है। नदर्न India मतलब क्या है कि India का ही नॉर्थ वाला पार्ट है, तो नॉर्थ वाले पार्ट में टेम्परेचर और ज्यादा लो हो जाता है। दिल्ली वाले बच्चे बताएंगे कि दिल्ली की सर्दियां कैसी होती है, ठीक है। तो वहां पे क्या होता है कि बहुत ज्यादा टेम्परेचर गिरने लगता है। क्यों? क्योंकि नदर्न India देखोगे आप तो क्या होता है, ऊपर की तरफ हो गया तो सोलर इंसुलेशन तो रिलेटिवली और कम आएगी। और उसके बाद में सदर्न India में क्या है कि सी के पास में ना, तो यहां से सी ब्रीज लैंड ब्रीज चलती रहती है, तो टेम्परेचर थोड़ा मॉडरेट होता रहता है। लेकिन नदर्न India में पूरा लैंड है और यहाँ पे क्या है कि एक बार टेम्परेचर गिरना चालू होता है तो टेम्परेचर गिरते ही जाता है, गिरते ही जाता है और बहुत एक्सट्रीम विंटर्स हो जाते हैं, ठीक है। तो ये पूरा हमने देखा, क्या देखा, कोल्ड वेदर सीजन और विंटर। तो ये हमने यहाँ पे विंटर समझा कि विंटर में किस तरह से टेम्परेचर गिरता है, विंटर में मतलब कोल्ड वेदर सीजन होता क्या है। एक सीजन हो गया हमारा कोल्ड वेदर सीजन। अब दूसरा जो होता है हॉट वेदर सीजन होता है। हॉट वेदर सीजन मतलब समर। तो समर दूसरा सीजन है। समर को हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे कि समर में क्या होता है, कैसी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, किस तरह से चीजें होती है। Fine, so this was all about cold weather season और विंटर।
इसी तरह से आप क्या कर सकते हैं, Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक के सारे सब्जेक्ट्स, सारे टॉपिक्स, सारी चीजें कॉम्प्रिहेंसिव वे में क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। मजेदार बात क्या है कि सारे video lectures free of cost available है। तो करना क्या है, कुछ नहीं करना है, बस घर पे बैठना है, बढ़िया आराम से अपना सिलेबस कंप्लीट करना है और अपने जूनियर्स और सीनियर्स को शेयर करना है। Fine, so this was all about. Next video lecture में अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हॉट वेदर सीजन और समर के बारे में। अब देखिए हॉट वेदर सीजन, आपको पता है कि समर में क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं कि समर में गर्मियां बहुत लगती है, तो इसीलिए उसे हम हॉट वेदर सीजन भी कह रहे हैं। ठीक, पिछले वीडियो में हमने क्या डिस्कस किया था, पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि किस तरह से कोल्ड वेदर सीजन जो होता है वो काम करता है। कोल्ड वेदर सीजन में क्या होता है तो आपको पता है, कोल्ड वेदर सीजन में हम देखते हैं कि टेम्परेचर बहुत ज्यादा नीचे गिर जाता है और एटमॉस्फेयर जो है पूरा ठंडा हो जाता है, वहां पे ठंड बहुत ज्यादा लगती है, इसीलिए हम विंटर्स बोलते हैं उसे। ठीक, अब देखो क्या है, अब ये वाला जो समर सीजन है इसे समझते हैं। तो sunrays more or less directly fall in India. Summer के टाइम पे क्या हो जाता है या फिर हॉट वेदर सीजन के टाइम पे क्या हो जाता है, जैसे हम देखते हैं मार्च के बाद से, तो उस समय पे सनरेज जो है, तो sunrays more or less directly falls on India. अब सनरेज कहां आ रही है, डायरेक्टली इंडिया पे आ रही है। देखो इस चीज को समझना अच्छे से, ठीक, डायरेक्टली इंडिया पे आ रही है मतलब क्या है कि हमने पिछले वीडियो लेक्चर में आपको क्या बताया था कि सनरेज इस तरह से आप देखोगे तो डायरेक्टली सदर्न पोल पे थी, ठीक है, मतलब सदर्न पोल के पीछे तक सनरेज जा रही थी, नॉर्थ पोल जो था तो डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन उसको रिसीव नहीं कर रहा था। अब क्या होता है, सन तो ये यही है, ठीक है, मान लो सन ये है, तो अब क्या होता है कि अर्थ घूम के उधर से सन के इस तरफ आ जाएगा, ठीक। अब सन जब घूम के उधर आ गया तो अब आप यहां पे देखोगे कि अब क्या हो रहा है कि अब सनरेज सदर्न हेमिस्फीयर पे नहीं है, अब सनरेज कहां कहां है, नदर्न हेमिस्फीयर पे। तो अब नदर्न हेमिस्फीयर पे और इंडिया जैसे ये यहाँ पे है ये, तो अब इंडिया में क्या हो रहा है, इंडिया में डायरेक्ट रेज आ रही है, डायरेक्ट सनरेज आ रही है, जो कि समर विंटर्स के टाइम पे नहीं आ रही थी, आया ना समझ में। अब इंडिया में डायरेक्ट जब सनरेज आ रही है तो डायरेक्ट सनरेज के आने से क्या होगा, डायरेक्ट सनरेज के आने से हम देखेंगे कि हमारे यहाँ जो हमारा एटमॉस्फेयर है उसमें ज्यादा हीट अब्जॉर्ब की जाएगी, ज्यादा हीट अब्जॉर्ब की जाएगी तो जो रिलेटिव टेम्परेचर रहेगा, ठीक है, सदर्न हेमिस्फीयर से अगर कंपेयर किया जाए तो नदर्न हेमिस्फीयर में क्या रहेगा, टेम्परेचर बहुत ज्यादा रहेगा। अब जब नदर्न हेमिस्फीयर में टेम्परेचर बहुत ज्यादा रहेगा तो ज्यादा टेम्परेचर के चलते क्या होगा, ज्यादा टेम्परेचर के चलते यहाँ पे गर्मियां बढ़ जाएगी। अब देखो हेमिस्फीयर, ठीक है, और ये सारी चीजें नॉर्थ पोल, साउथ पोल, ये सारी चीजें हम क्या कर चुके हैं, बहुत पहले पढ़ चुके हैं Geography में ही, तो मैं आशा करता हूं कि आपको सारी चीजें ध्यान है, ठीक है। तो अब क्या होता है कि क्योंकि सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट आ रही है और डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन के चलते इंडिया वाला जो एरिया है, इंडिया का जो रीजन है वो डायरेक्ट सनरेज रिसीव कर रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है और उस बढ़ते टेम्परेचर को हम कैरेक्टराइज करते हैं हॉट वेदर सीजन या फिर समर के नाम से। क्लियर। अब देखो क्या होता है, तो टेम्परेचर्स आर वेरी हाई, ठीक है, हॉट एंड ड्राई हाँ, टेम्परेचर्स आर वेरी हाई। यहाँ पे एक चीज समझ लो, टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है। Hot and dry winds called loo blows during the day time, ये चीज समझो। क्या होता है कि समर सीजन में इंडिया में खास करके नदर्न पार्ट में एक जो कैरेक्टरिस्टिक होती है वो लू की होती है, ठीक है। तो लू क्या होता है, तो बहुत तेज जो गर्म हवाएं चलती है ना, गर्म हवाएं चलती है और गर्म हवाओं के संपर्क में आने से मतलब अगर आप उसके कांटेक्ट में आते हो तो आप बीमार भी हो सकते हो। जैसे आप गर्मियों में देखा होगा ना, आप बाहर निकलते हो तो घर वाले क्या कहते हैं कि लू ना लग जाए कहीं, ठीक है, प्याज रख देते हैं एक छोटा सा जेब में, तो वो लू होती है। अब देखो ये लोग छाता लेके इसलिए नहीं चल रहे कि बारिश होने वाली है, बारिश तो ये सीजन के बाद में आएगी, लेकिन गर्मी इतनी ज्यादा है, ठीक है, सोलर, अ, इंसुलेशन बहुत ज्यादा इंटेंस होती है, सोलर रेज जो सनरेज आ रही होती है वो बहुत ज्यादा क्या होती है, स्ट्रांग होती है, तो लोग गर्मी से बचने के लिए छाता, ठीक है, अलग अलग समर कोट, ये सारी चीजें पहन के निकलते हैं। फाइन। अब ये मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन भी कर दिया कि क्या होता है समर सीजन, किस तरह से आता है इंडिया में, सारी चीजें। आई होप ये समझ में आया है। अब देखो दो सीजन हो गए हमारे, कोल्ड वेदर सीजन हो गया, हॉट वेदर सीजन हो गया, समर भी हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे, अब रेनी सीजन पढ़ेंगे हम, मानसून सीजन, ठीक है। इंडिया में मानसून Climate होता है, ध्यान रखना। हम जो पहला पिलर पढ़ रहे हैं ना Climate का, तो Climate में हम क्या देख रहे हैं कि इंडिया का Climate कैसा होता है, तो अलग-अलग सीजन देख रहे हैं, और इन सीजन में मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया में मानसून Climate होता है। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम वो सारी चीजें पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? यहां तक किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Magnet Brains पे आपने वीडियो लेक्चर देखा, अब Magnet Brains पे आप Class 6 का वीडियो लेक्चर देख रहे हैं Geography का, लेकिन आप साइंस भी पढ़ सकते हैं, मैथ्स भी पढ़ सकते हैं। 6 छोड़ो, क्लास 4 से क्लास 12 तक के सारे सब्जेक्ट्स पढ़ सकते हो। करना क्या है आपको, करना कुछ नहीं, बढ़िया अपना यूट्यूब चैनल खोलना है Magnet Brains, ठीक है, या फिर आप वेबसाइट पे जा सकते हैं Magnet Brains की, ठीक है, W W dot magnet brains dot com. अब उस वेबसाइट पे जाने के बाद में आपको क्या करना है कि सारा सब कुछ सिस्टमेटिक वे में अरेंज्ड है, जहां पे आपकी जो क्लास है आपको वो वीडियो लेक्चर देखना है, पढ़ना है, सिलेबस कंप्लीट करना है। सारी चीजों में सबसे मजेदार बात क्या है कि ये सारा सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। सारे वीडियो लेक्चर्स जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है और पढ़ते रहना है, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखना है। फाइन। सो, अ, ये सारा सब कुछ इस वीडियो का कंटेंट था। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगला टॉपिक पढ़ेंगे हम। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे साउथ वेस्ट मानसून सीजन और रेनी सीजन, इस टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। यही टॉपिक है आपकी बुक में भी। देखिए तो हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग सीजन्स पढ़ रहे हैं। सीजन्स क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि जो हमारा चैप्टर है India Climate, तो Climate में हम अलग-अलग सीजन्स को देख रहे हैं। दो सीजन्स मैं आपको बता चुका हूं अभी तक, ठीक है, कौन-कौन से सीजन्स जो पिछले वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस किए थे। तो हमने समर्स और विंटर्स ये दो सीजन कंप्लीट कर चुके हैं। अब जो तीसरा सीजन है हमारा, तो वो क्या है, देखो साउथ वेस्ट मानसून सीजन और रेनी सीजन। अब इसे साउथ वेस्ट क्यों कहते हैं ये समझो, क्योंकि इंडिया में ये जो सीजन आता है ना, वो यहां से जो विंड्स आ रही होती है, ये विंड्स ऐसे जो विंड्स चलती है, देखो ये नॉर्थ है, ऐसे समझो ये डायरेक्शन दिया हुआ है, तो यहाँ पे डायरेक्शन से आप समझोगे तो आपको बहुत आसानी से चीजें समझ में आ जाएगी। ये नॉर्थ है, ठीक है, ये वेस्ट है, ये ईस्ट है, ये साउथ है। तो अब क्या हो रहा है कि जिधर से हवाएं आ रही है ना, तो हवाओं की पूंछ पकड़ो बस, ठीक है। ये पूंछ है हवा की, टेल। तो अब ये टेल कौन से डायरेक्शन में आ रही है, देखो साउथ और वेस्ट, ये साउथ वेस्ट डायरेक्शंस पढ़े थे हमने इसी साल, ठीक है। तो देखो आपने जो भी पढ़ा आगे ना वो यहाँ पे लगाना है आपको चैप्टर में, तब समझ में आएगी चीजें। तो ये साउथ और वेस्ट का ये वाला जो कह सकते हैं बॉक्स है, तो इसमें इसकी टेल आ रही है ना विंड की, ये विंड अगर इधर मूव कर रही है तो जहां टेल आती है हम वहां से उस विंड का नाम रख देते हैं। तो ये साउथ वेस्ट विंड है, ठीक है। अब जो साउथ वेस्ट विंड है, तो साउथ वेस्ट विंड का क्या है कि इसीलिए अब ये साउथ वेस्ट विंड हमारे यहाँ मानसून लेके आती है। मानसून मतलब क्या होता है, तो मानसून मतलब बारिश होती है, ठीक है, बारिश वाला, तो इसलिए रेनी सीजन भी कहा जाता है या फिर साउथ वेस्ट मानसून सीजन भी कहा जाता है। तो south west monsoon season, rainy season, आगे समझ में क्या कंसेप्ट है। अब आइए सीजन को समझते हैं क्या है। तो rainy season, this season is marked by the onset and advance of monsoon. इस सीजन में क्या होता है कि it is marked by the onset and advance of monsoon. Onset and advance मतलब क्या है कि इस सीजन में बारिश आना चालू हो जाती है। इस सीजन में बारिश आना चालू होती है, अब बारिश आने वाली है तो बारिश आएगी, क्या लेके आएगी अपने साथ, बहुत सारा पानी लेके आएगी, ठीक। अब वो पानी आएगा तो पानी के फिर बहुत सारे अलग एडवांटेजेस हैं, वो बताऊंगा आपको, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, जैसे हम समर सीजन में हमने देखा गर्मी होती है, ठीक है, विंटर सीजन में हमने देखा ठंड होती है, तो उसी तरह से जो साउथ वेस्ट मानसून है या फिर रेनी सीजन है तो उसमें बारिश होती है, ठीक है। तो यूजुअली क्या होता है, जुलाई, तो जून जुलाई से लगा के या सितंबर अक्टूबर तक ये वाला जो टाइम पीरियड रहता है इसे रेनी सीजन कहा जाता है या फिर साउथ वेस्ट मानसून सीजन कहा जाता है। क्लियर। अब क्या है, the winds blow from Arabian Sea and Bay of Bengal towards the land. अब विंड मैंने आपको बताया साउथ वेस्ट विंड्स चलती है, ठीक है, तो ऐसी साउथ वेस्ट विंड्स चलती है। तो ये साउथ वेस्ट विंड कैसी चलेंगी, तो ये अरेबियन सी यहाँ पे है, ठीक है, ये मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं। इंडिया के इस साइड अरेबियन सी है, इस साइड क्या है, बे ऑफ बंगाल है। तो अब विंड्स क्या करने वाली है, अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल से फ्लो करेगी। अरेबियन सी से विंड्स जाएंगी, बे ऑफ बंगाल से विंड्स जाएंगी। और अब जब ये विंड्स क्या करते हैं, वाटर बॉडीज है, बे ऑफ बंगाल भी क्या है, एक वाटर बॉडी है, समुद्र का हिस्सा है, ठीक है, अरेबियन सी भी समुद्र है। तो यहां से जब ये विंड्स चलेंगी ना, तो ये विंड्स अपने साथ क्या लेके जाएगी, ये सारी विंड्स अपने साथ मॉइस्चर लेके जाएगी, ठीक है, पानी लेके जाएगी। अब ये सारी विंड्स जब अपने साथ मॉइस्चर उड़ा के ले जाएगी तो वो मॉइस्चर क्या करेगा, यहाँ पे प्रेसिपिटेट कर जाएगा, मतलब बारिश हो जाएगी। अब मॉइस्चर जब प्रेसिपिटेट करेगा, बारिश होगी, तो उस बारिश के चलते क्या देखने को मिलेगा, उस मॉइस्चर के चलते जब प्रेसिपिटेशन होगी तो उस प्रेसिपिटेशन से हमें यह फायदा मिलने वाला है कि हमारे यहाँ नदियों में पानी आ जाएगा, हमारे यहाँ जमीन को पानी मिल जाएगा, हमारे फसलों को पानी मिल जाएगा, ठीक है। अभी आगे पढ़ेंगे हम इस चीज के बारे में। और तो रेनी सीजन में आपको बता रहा हूं ऑनसेट और एडवांस ऑफ मानसून देखने को मिलता है, ये कैरेक्टरिस्टिक हो गई है। विंड्स के कारण पानी आता है हमारे यहाँ, ठीक है, and these winds carry moisture with them, और वही मॉइस्चर क्या करेगा, प्रेसिपिटेशन में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब पानी में, वाटर ड्रॉपलेट्स में आ जाएगा नीचे। फिर क्या होता है, when this winds strike the mountain barriers rainfall occurs. अब देखो आप ये भी सोच रहे होंगे कि मॉइस्चर एकदम से पानी कैसे बन जाता है, तो क्या होता है कि ये India है मान लो, यहाँ पे हिमालयाज है, आपको पता है। अब हिमालयाज जो है ना, तो ये विंड्स जो है, ये विंड्स अब जब क्रॉस करेगी तो यहाँ वेस्टर्न घाट भी है, तो अब ये विंड्स जब ऐसे जाती है तो जैसे जैसे हाइट मिलते जाएगी, पहाड़ है तो पहाड़ के ऊपर से जाना पड़ेगा ना, बादल को ऐसा तो नहीं कि पहाड़ फोड़ के निकल जाएगा बादल। तो क्या होता है कि जैसे जैसे हाइट पे जाते हैं क्लाउड्स, तो क्लाउड्स क्या होते जाते हैं और मैच्योर होते जाते हैं, वो सेचुरेट हो जाते हैं एक तरह से, मतलब वो जो उनके अंदर मॉइस्चर है वो ड्रॉपलेट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। मॉइस्चर ड्रॉपलेट बन गया। अब जैसे जैसे ड्रॉपलेट भारी होगी तो हल्की चीज रहती है तब तक तो मॉइस्चर उड़ता रहता है हवा में, लेकिन जैसे ही वो मॉइस्चर भारी होता है, ड्रॉपलेट में कन्वर्ट होता है, तो वो नीचे पानी बन के गिर जाता है, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पे वही हुआ, क्लियर। तो when these winds strike the mountain barriers rainfall occurs. अब ये मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर चुका हूं, ये ऊपर जो हमने पढ़ा, तो ये रेनी सीजन है। रेनी सीजन के कैरेक्टरिस्टिक्स आ गए समझ में, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों को अच्छा लगता है, ठीक है, मेरे जैसे लोगों को बड़ा खराब लगता है, पूरा गीला गीला हो जाता है सब दूर। तो उस तरह से क्या होता है, ये भी एक साल का मतलब जो आपका पूरा ईयर रहता है, तो उस ईयर में एक पर्टिकुलर सीजन में देखा जाता है, ठीक है। इसे साउथ वेस्ट मानसून सीजन और रेनी सीजन कहा जाता है। तीन सीजन हमारे कंप्लीट हो गए। कौन कौन से तीन सीजन कंप्लीट हो गए? तो हमने विंटर्स देखा, समर देखा, और समर के बाद में अभी हमने क्या देख लिया, रेनी सीजन देख लिया। अब क्या होता है, तो अब विंटर्स और रेनी सीजन के बीच का जो टाइम पीरियड बचा है उसमें अगला चौथा जो सीजन होता है हमारा वो देखेंगे हम, वो कौन सा आता है, वो रिट्रीटिंग मानसून होता है। रिट्रीटिंग मानसून में क्या देखोगे आप, तो रिट्रीटिंग मानसून में इस चीज को समझना, रिट्रीटिंग मानसून मतलब ये जो विंड्स आई हैं, ठीक है, ये विंड्स वापस जाएगी, वापस भी जाएगी ना, क्यों जाएगी, कैसे जाएगी, तो मैं सारा सब कुछ आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में बताता हूं। आगे समझ में आता तक? तो this was all about south west monsoon season और रेनी सीजन। अभी एक चीज और मैं आपको समझा दूं यहाँ पे कि ये जो आप चीजें पढ़ रहे हैं ये सिक्स क्लास के हिसाब से आपको क्या है, बहुत कंप्रेस्ड है, ठीक है। सिक्स क्लास के हिसाब से उतना ज्यादा डिटेल में नहीं बताया, लेकिन आप जब यही चीजें बड़ी क्लासेस में जाके पढ़ोगे, नाइन्थ में जाके पढ़ोगे, तब आप हर चीज के पूरे मैकेनिज्म को समझोगे। तो अभी आपको इतना ध्यान रखना है ये सीजन होता है, कहीं कहीं तो क्या हो रहा है कि सिर्फ बता दे रहे ये, ये सीजन है, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बता रहा हूं। और अगर अच्छे से समझना है ना आपको, तो क्या करना चाहिए, आपको नाइन्थ क्लास के वीडियो लेक्चर्स देखना चाहिए। मैंने उसमें समझाया भी है, क्योंकि अभी आपको उतने अंदर से इंटरनल क्वेश्चंस भी नहीं आएंगे, लेकिन अगर जैसे कोई कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहा है वो समझ रहा है, तो आप ये सारे टॉपिक्स नाइन्थ क्लास के वीडियो लेक्चर से देखिए। फाइन, तो ये सारा सब कुछ डिस्कस किया है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, ठीक है। Magnet Brains पे आपको क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट, सभी चैप्टर, सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर, सारा सब कुछ एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है। ये सारे वीडियो लेक्चर्स आप घर बैठे देख सकते हैं आराम से और अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताइए। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सीजन ऑफ रिट्रीटिंग मानसून। ठीक है, ये जो चौथा सीजन हम पढ़ रहे हैं इसे समझिए, सीजन ऑफ रिट्रीटिंग मानसून। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था? मानसून सीजन बताया था, रेनी सीजन, जिसमें क्या होता है, हमारे यहाँ पानी आता है। ठीक है, अब क्या हो रहा है, अब हमारे यहाँ से पानी जाता है। ठीक है, तो ये रिट्रीट कर रहा है, इसीलिए इसका नाम क्या दिया गया है, season of retreating monsoon. Retreat करना मतलब वापस जाना। ठीक, तो यहां पे देखो आप क्या हो रहा है कि ये जो विंड्स ऐसे आई थी पहले हमारे यहाँ बारिश लेके आई थी, वो सारी विंड्स अब वापस जा रही है लौट के, तो वो सीजन ऑफ रिट्रीटिंग मानसून हो गया। अब देखो इस सीजन को ऑटम सीजन भी कहा जाता है। ठीक, तो ये कौन सा टाइम पीरियड होता है मैं आपको समझाता हूं कि जब बारिश खत्म होती है और विंटर्स सही तरह से आए नहीं होते हैं, तो दिवाली के आसपास वाला जो टाइम पीरियड रहता है उसे रिट्रीटिंग मानसून कहा जाता है। बड़ा अच्छा लगता है उस टाइम पीरियड पे। ठीक है, तो नवरात्र होते हैं उस समय पे, और उस समय पे आप जैसे देखोगे तो एटमॉस्फेयर भी क्या होता है, थोड़ा सा खिल रहा होता है, क्योंकि बारिश हुई रहती है तो सब चारों तरफ हरियाली, ये सारी चीजें देखने को मिलती है। वो वाला सीजन जो है ये ऑटम सीजन है। फाइन, आगे देखो क्या है, तो winds move back from the mainland to the Bay of Bengal. Mainland से बे ऑफ बंगाल की तरफ वापस विंड्स मूव करने लगती है। जैसे यहां ये जो विंड्स आई थी, तो ये विंड्स अब क्या हो रही है, ये विंड्स अब जो पहले इस डायरेक्शन में गई थी, साउथ वेस्ट विंड्स जो थी, तो अब वो चेंज हो जाती है और वो चेंज होके इस डायरेक्शन में फ्लो करने लगती है, ये रिट्रीट करने लगती है। तो अब आप यहां पे देखो क्या हो रहा है, जब रिट्रीट कर रही तो बारिश करते हुए जाएगी क्या वो? नहीं। क्यों? क्योंकि अब विंड्स मॉइस्चर थोड़ी ना उठा रही है, यहां तो जमीन है सारा सब कुछ, लेकिन कुछ विंड्स जो क्या करेगी, यहां से मॉइस्चर उठाएगी, तो वो ये वाला जो कोस्टल एरिया है हमारा आंध्र प्रदेश का, तमिलनाडु का, वहां पे बारिश बारिश जरूर करवा देगी। ठीक है, तो कुछ विंड्स के कारण क्या होती है, बारिश होती है हमारे सदर्न स्टेट्स में, यहाँ पे सदर्न स्टेट्स के ईस्टर्न कोस्टल एरियाज पे बारिश हो जाती है। ठीक है, ये रिट्रीटिंग मानसून कहलाता है। क्यों? क्योंकि पानी वापस रिट्रीट कर रहा है। तो Tamil Nadu and Andhra Pradesh receive rainfall in this season, और इस सीजन में तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में रेनफॉल हो जाती है, जो मैंने अभी बताया आपको। अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे विंड्स बदली क्यों? ठीक है, विंड्स के ऊपर ही सीजन डिपेंड करा। ये विंड्स जब ऐसे जा रही थी तो हम क्या कह रहे थे कि हाँ भैया रेनी सीजन आ गया, बारिश होने वाली है। ये विंड्स जब क्या हो रही है, ऐसे जाने लगी, वापस रिट्रीट करने लगी, तो हम क्या कहते हैं कि अब कौन सा सीजन आ गया है, अब ऑटम सीजन आ गया, फिर रिट्रीटिंग मानसून वाला सीजन आ गया है। क्यों? क्योंकि अब बारिश खत्म हो रही है। तो ये विंड्स अपना डायरेक्शन कैसे चेंज करती है, देखो इसके पीछे पूरी की पूरी Geography है, latitudes, longitudes, solar insolation, IT, CZ, बहुत सारी कहानी है। अब ये सारी कहानी क्या है, आपको अभी पढ़ना नहीं है, मतलब आप जानने के लिए अगर क्यूरियस हो तो मैं आपको बता देता हूं कि नाइन्थ क्लास में मैंने बताया है, आपको कुछ नहीं करना है, retreating monsoon class ninth space magnet brain search करोगे ना तो आपको मिल जाएगा, क्योंकि यही same to same topic ninth class में पढ़ा है। लेकिन अभी के लिए आपको सिक्स क्लास में कितना समझना है, सिक्स क्लास में आपको इतना समझना है कि जब विंड्स चेंज करती है अपना डायरेक्शन और हमारे यहाँ बारिश खत्म हो जाती है, तो उसके बाद वाला जो ऑटम सीजन होता है उसे रिट्रीटिंग मानसून भी कहा जाता है। बारिश क्योंकि पानी अब गिरना बंद हो जाता है और कहीं कहीं पे लेकिन बारिश होती है, जैसे तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के कोस्टल एरियाज पे क्यों होती है तो वो भी समझ लो, क्योंकि ये विंड्स जब रिट्रीट कर रही होती है तो रास्ते में उन्हें बे ऑफ बंगाल मिलता है और बे ऑफ बंगाल से वो मॉइस्चर लेती है और यहाँ पे प्रेसिपिटेट करवा देती है। ठीक है, तो ये सारी चीजें थी जो इस सीजन में आपको जानना जरूरी थी। अब जैसे हम बात करते हैं India की, तो India में इन जनरल, इन जनरल हम जो बोलते हैं कि कौन किस तरह का Climate पाया जाता है, तो India में मानसून टाइप ऑफ Climate पाया जाता है। मानसून टाइप ऑफ Climate क्यों? क्योंकि आप देखो तो साल के बारह महीनों में से छह महीने तो हम क्या करते हैं, मानसून विंड्स जो रहती है, ठीक है, तो साउथ वेस्ट और नॉर्थ ईस्ट विंड्स जो फ्लो करती है, डायरेक्शन चेंज करती है, तो उससे कहीं ना कहीं हमारा Climate बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस होता है, हमारा Climate बहुत ज्यादा चेंज होता है। तो ये जो दो क्या है, ये जो दो आप देख रहे हो कि विंड्स फ्लो कर रही है, ये विंड्स मानसून विंड्स कहलाती है और वो हमारे पूरे के पूरे Climate को इन्फ्लुएंस करती है। तो इस सेंस में क्या है कि India का जो Climate है उसे मानसून टाइप ऑफ Climate कहा जाता है। फाइन, आगे देखो क्या है, तो सीजन ऑफ रिट्रीटिंग मानसून में हम एक और चीज देखें तो जब मानसून टाइप ऑफ Climate है तो इसके कुछ फायदे भी हैं या सिर्फ पानी ही गिरता है, तो इसके फायदे समझो। देखो तो agriculture in India is dependent on rains and rain depends on monsoon winds. ठीक है, तो अगर विंड्स नहीं चलेगी तो बारिश नहीं होगी, तो इस सेंस में क्या है, और बारिश नहीं होगी तो खेती नहीं होगी, खेती नहीं होगी तो हम लोग खाएंगे क्या, ठीक। तो agriculture in India is dependent on rains, तो रेन्स बहुत ज्यादा जरूरी है। Good monsoon means adequate rain and a bountiful crop. ठीक है, अच्छा मानसून जब होता है, बारिश बहुत अच्छी होती है, तो उससे क्या होता है कि सफिशिएंट अमाउंट में रेनफॉल होगी, स्ट्रॉन्ग मानसून विंड्स चलेंगी तो वो बहुत सारा पानी लेके आएंगी, पानी जब लेके आएंगे तो उससे हमारी नदी तालाबों में पानी होगा। ठीक है, हमारे पास में जो क्रॉप्स हम खेती कर रहे हैं ना, तो खेती में हम बहुत अच्छी क्रॉप्स प्रोड्यूस कर पाएंगे। तो उस तरह से मानसून तो क्या है, लाइफलाइन है हमारे देश की। मानसून विंड्स नहीं चलेगी, बारिश नहीं होगी और बड़ी दिक्कतें हो सकती है। फिर क्या होता है, जो डिफरेंस इन, हाँ एक चीज और देख लो यहाँ पे। अब क्या होता है कि पहले ये देखो, climate depends on various factors, बहुत सारे फैक्टर होते हैं कि कहां कैसा Climate होने वाला है। तो Climate के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो होती है लोकेशन। लोकेशन मतलब क्या है, जैसे अब अर्थ है, अर्थ पे आप देखते हो कि जो अमेज़न बेसिन हमने यहाँ देखा था, ठीक है, वहीं पे हम पोल्स देखते हैं, तो क्योंकि पोल्स कहाँ इक्वेटर से दूर है उसकी लोकेशन अलग है, अमेज़न बेसिन की लोकेशन अलग है, तो लोकेशन के हिसाब से वहां पे Climate रहेगा। ठीक है, यहाँ ठंडा Climate रहेगा, यहाँ गर्म Climate रहेगा। तो Climate की अगर आप बात करते हो तो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है Climate, जैसे लोकेशन हो गया, एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड मतलब जमीन से ऊंचाई कितनी है। तो आप देखोगे कि ये यहां पे उत्तर प्रदेश है और यहां पे मान लो क्या है, हिमालयाज है, तो वही एरिया में देखने को आपको ऐसा मिलेगा कि यहां Climate कुछ और रहता है, यहां Climate कुछ और रहता है। एल्टीट्यूड, जितना जमीन से ऊपर जाओगे उतना टेम्परेचर गिरते जाएगा, टेम्परेचर गिरते जाएगा, Climate बदलते जाएगा। आया ना समझ में? तो लोकेशन पे, एल्टीट्यूड पे, distance from sea, distance from sea मतलब क्या, जैसे ये India है, अब आप देखोगे यहां एक सिटी है मुंबई, मुंबई भी उतनी पॉपुलेटेड है जितनी कौन सी दिल्ली पॉपुलेटेड है, यहां दिल्ली है, लेकिन मुंबई का Climate अलग रहेगा, दिल्ली का Climate अलग रहेगा। मान सकते हैं आपकी बात की लैटिट्यूड, लैटिट्यूड जो तो दोनों के अलग अलग लैटिट्यूड है, लेकिन उसके अलावा क्या है कि जो सी के पास में सिटीज रहती हैं तो सी के पास की सिटीज को क्या मिलती है, लैंड ब्रीज और सी ब्रीज मिलता रहता है, ठीक है, लैंड ब्रीज और सी ब्रीज मिलती रहती है। तो जब लैंड ब्रीज और सी ब्रीज मिलेगी ना तो उससे Climate क्या होता है, इन मॉडरेट होता रहता है, ठीक है। मतलब जैसे इधर से ठंडी हवाएं चलेगी, रात में इधर से गर्म हवाएं चलेगी, तो ठंडी हवा गर्म हवा क्या करती रहेगी, Climate को मॉडरेट करके रखेगी। लेकिन जो इंटीरियर लैंड्स हैं, तो जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि इंटीरियर लैंड्स में टेम्परेचर एक्सट्रीम होते हैं, विंटर्स में हड्डी जमा देने वाली ठंड होगी और आ, समर्स में गर्मी इतनी होगी कि आपके क्या कह सकते हैं हड्डियां एक तरह से गर्म हो जाएगी पूरी, ठीक है, तो हड्डियों तक गर्मी पहुंचाने वाली गर्मी रहेगी। तो उस तरह से इंटीरियर लैंड में एक्सट्रीम टेम्परेचर, लेकिन जो डिस्टेंस फ्रॉम द सी देखें तो वो जगह जो सी के पास में वहां पे मॉडरेट टेम्परेचर आपको देखने को मिलेगा। फिर वैसे ही रिलीफ फीचर, रिलीफ मतलब क्या है कि कहीं पहाड़ होंगे तो वहां अलग तरह का, ठीक है, कहीं प्लेटू होगा तो वहां अलग तरह का Climate, ठीक है, कहीं प्लेन्स होंगे तो वहां अलग तरह का Climate, ये रिलीफ होता है। रिलीफ मतलब जो फिजियोग्राफिक स्ट्रक्चर्स रहते हैं, आया ना समझ में। तो अब आपको क्या ध्यान रखना है, अब आपको ये ध्यान रखना है कि इन सारे फैक्टर्स के ऊपर Climate डिपेंड करता है। India का मानसून Climate है, क्योंकि India की लोकेशन देखो आप, डिस्टेंस फ्रॉम द सी देखो तो सी से ज्यादा दूर नहीं है India ना, कोस्टल लाइन है हमारी, तो वो वहां से सी विंड्स जो मानसून विंड्स आती है सी के ऊपर से होते हुए आती है, वो मॉइस्चर लेके आती है। अब हमारे यहाँ हिमालयाज में Climate अलग है, क्यों? क्योंकि उसका एल्टीट्यूड बहुत ज्यादा है, ठीक है। अब तो उस तरह से क्या है कि India का Climate जो है इन जनरल आप कहेंगे तो मानसून टाइप ऑफ Climate होता है, ठीक है। And depending on the different areas, different areas के हिसाब से अगर आप देखोगे तो क्लाइमेटिक कंडीशन भी क्या करती है, वेरी करती है India में भी। सदर्न India में और नॉर्दर्न India में, कश्मीर में एंड तमिलनाडु में, both the places observe different type of climate. Fine, आगे क्या है, अब ये वाला पॉइंट समझो आप, difference in climate Jaisalmer, Dras, Mumbai, Delhi. तो जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले, दो सेकंड पहले जो पॉइंट बताया कि अलग अलग एरिया पे अलग अलग Climate होगा, तो आप देखो जैसलमेर कहाँ है, राजस्थान में। तो राजस्थान में क्योंकि वहां के रिलीफ फीचर डेजर्ट है पूरा, डिस्टेंस फ्रॉम सी दूर ज्यादा है, ठीक है, और सारे फैक्टर्स जो हमने डिस्कस किए, एल्टीट्यूड वगैरह, लोकेशन उसकी कैसी है, लोकेशन ऐसी कि वहां पे विंड्स नहीं पहुंच पाती है, ठीक है, विंड्स कौन सी, मानसून विंड्स, बारिश नहीं हो पाती है, तो वहां का Climate आपको क्या मिलेगा, हॉट एंड ड्राई मिलेगा, ठीक है। फिर वही चीज आप देखोगे द्रास में, लद्दाख, तो लद्दाख में द्रास में क्या होता है, क्योंकि वहां तक भी बारिश नहीं पहुंच पाती, लेकिन वो एल्टीट्यूड वाइज ज्यादा है, तो वहां पे डेजर्ट तो है लेकिन कोल्ड डेजर्ट है, मतलब वहां पे कैसा सिचुएशन देखने को मिलेगी आपको, तो लद्दाख में आपको यह देखने को मिलेगा कि टेम्परेचर बहुत कम है, ठीक है, और बारिश होती नहीं है, तो वहां पे सूखा है लेकिन ठंडा है। तो जैसलमेर में हॉट एंड ड्राई है, यहाँ पे कोल्ड एंड ड्राई है। अब मुंबई का देख लो, दिल्ली का देख लो, तो मुंबई मैंने आपको बताया डिस्टेंस फ्रॉम सी क्या है, कम है, तो वहां मॉडरेट Climate. दिल्ली में चले जाओ तो एक्सट्रीम, एक्सट्रीम गर्मी, एक्सट्रीम ठंडी। तो सारी चीजें क्या रहती है, Climate जो है बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है और उस तरह से उन सारे फैक्टर्स के हिसाब से अलग-अलग एरिया में अलग-अलग तरह का Climate देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा जो सीजन्स थे रिट्रीटिंग मानसून, तो ये सीजन मैंने आपको बता दिया और जो कंक्लूजन था चारों सीजन के बाद का जो एक ही टॉपिक में था वो भी हमने समझ लिया है। तो अब चैप्टर हमारा, मतलब चैप्टर का ये वाला जो टॉपिक है पूरा, ठीक है, एक सेक्शन जो था, मतलब ये Climate वाला पिलर जो है वो हमारा कंप्लीट हुआ, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में क्या करेंगे, Vegetation देखेंगे। तो Vegetation में अलग-अलग तरह के पेड़ पौधे, अलग-अलग तरह के फॉरेस्ट है हमारे देश में, वो सारी चीजें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में समझाने वाला हूं, बताने वाला हूं। फाइन। एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स, सारी चीजें एक अरेंज फॉर्मेट में, वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप क्या कर सकते हैं, घर बैठे आराम से पढ़ सकते हैं, अपना सिलेबस पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। मजे की बात, सारे video lectures free of cost available है। आपको क्या करना है, आपको अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, अपने जूनियर्स को बताना है और सीनियर्स को बताना है और फैमिली का पार्ट बना के एक बड़ी फैमिली बनाना है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम अगला टॉपिक कंटिन्यू करेंगे, नेचुरल Vegetation. नेचुरल Vegetation, देखिए चैप्टर जो है तो चैप्टर का एक पार्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं Climate वाला, अब दूसरा Vegetation वाला पढ़ेंगे हम, ठीक है। अब यहां तो Vegetation लिखा है और यहां पे क्या लिखा है, नेचुरल Vegetation. क्या डिफरेंस है दोनों में, मैं समझाऊंगा आपको अच्छे से, और उसी के साथ साथ इस टॉपिक में पूरा जो कंटेंट है वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं। फाइन, देखिए तो हेडिंग को सब, समझो सबसे पहले, नेचुरल Vegetation. Vegetation मतलब आपको पता है कि प्लांट्स, जो भी हरियाली आपको देखने को मिलती है वो सारा सब कुछ Vegetation में आ जाएगा। जिस भी प्रकार के पेड़ पौधे देखने को मिलते हैं वो सब क्या आ जाएंगे, Vegetation में आ जाएंगे। तो Vegetation के अंदर क्या है, देखो ट्रीज आएंगे, ग्रास आएगी, बुशेस आएंगे, श्रब्स आएंगे। तो ट्रीज में आपको पता है बड़े बड़े पेड़ जो होते हैं, ठीक है, वो भी Vegetation का पार्ट होते हैं। वहीं पे जो ग्रासलैंड होती है, एकदम ग्रास ग्रास होती है पूरी, तो वो भी किसका पार्ट होती है, वो भी पार्ट होती है Vegetation का। और फिर हम देखें तो बुशेस, ठीक है, श्रब्स वगैरह जो छोटी छोटी क्या रहती है, छोटे छोटे हम जैसे देखते हैं ना कि पौधे रहते हैं, कैक्टस वगैरह, ये तो ये सारा सब भी Vegetation का पार्ट होता है। तो जो भी ग्रो हो रहा है, ठीक है, जो भी फ्लोरा वाला सिस्टम है पूरा, ठीक है, जो भी पेड़ पौधे हैं वो सब कुछ Vegetation में आ गया। अभी भी Vegetation पे ही हम। नेचुरल क्या है, तो देखो यहाँ पे नेचुरल क्या है, ठीक, the grasses, shrubs and trees which grow on their own without interference or help from human beings are called natural vegetation. तो ये समझने वाली चीज है। क्या होता है कि जो नेचुरली ग्रो कर रहा है, नेचुरली कैसे, अब आप बोलोगे सारी चीजें नेचुरली ग्रो करती है, आर्टिफिशियली थोड़ी ना होती है। लेकिन समझना इस चीज को कि अगर हम देखते हैं कि हिमालयाज पे अगर ऐसे कोनिफेरस ट्रीज मिल रहे हैं आपको, हिमालयाज पे अगर ऐसे वाले पेड़ मिल रहे हैं क्रिसमस ट्री वाले, ठीक है, तो वो क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि वो वहां पे जो Climate है, वहां के Climate के हिसाब से नेचुरली वहां पे इस तरह के पेड़ क्या हो सकते हैं, ग्रो हो सकते हैं। अब ऐसा नहीं कि वो पेड़ हमारे यहां नहीं लगेगा, हम अगर एक सैंपल ले आते हैं उसको कुछ ना कुछ जेनेटिकली मॉडिफाई कर लेते हैं और वो पेड़ हम कहां लगाने की कोशिश करते हैं, हिमालय से लाके आप लाके उसे तमिलनाडु में लगाने की कोशिश करोगे, तो हो सकता है आप वैसे क्लाइमेटिक कंडीशंस आर्टिफिशियली जनरेट कर लो तो आप वो वहां पे भी ग्रो कर लो, तो वो Vegetation तो कहलाएगा लेकिन वो नेचुरल नहीं रह जाएगा। क्यों? क्योंकि वो आपने आ, क्या करा है, वो आपने लगाया है। अब किसी भी जगह पे आप डेजर्ट में आप देख रहे हो कि डेजर्ट में कैक्टस हो रहा है, ठीक है, डेजर्ट में कैक्टस का जो पौधा है वो लग गया, तो वो वहां का नेचुरल Vegetation है। अब शोपीस के लिए कैक्टस को हम कहां देखते हैं, तो कैक्टस में लोग अपने घर पे भी रख लेते हैं लगा के, तो ऐसा नहीं कि कैक्टस मना बोल देगा मुझे यहां ग्रो नहीं होना, मैं तो डेजर्ट में जा रहा हूं, लेकिन क्या है कि वो डेजर्ट का नेचुरल Vegetation है। आया ना समझ में? तो नेचुरल Vegetation का कंसेप्ट क्या होता है, तो the grasses, shrubs and trees which grow on their own without interference और हेल्प फ्रॉम ह्यूमन बींग्स। अब ये अगर मान लो यहां पे आप ये ग्रासेस देख रहे हो तो किसी ने ऐसा जाके लगाया नहीं है, वो ग्रासेस अपने आप ग्रो हुई है, ह्यूमन बींग्स ने किसी तरह की हेल्प नहीं दी है, ह्यूमन बींग्स ने किसी तरह से इंटरफेयर नहीं करा है। अगर मान लो ह्यूमन बींग्स यहां पे बहुत सारे पेड़ लगा देते, जैसे ये वाले पेड़ के बीज ले जाके यहां पे लगा देते बहुत सारे, तो वो Vegetation तो कहलाएगा लेकिन वो नेचुरल Vegetation नहीं रहेगा, ठीक है। तो नेचुरल Vegetation आया समझ में, Vegetation आया समझ में, टॉपिक आया समझ में, यही सिंपल सी चीज है। अब देखो क्या है, अब आपसे एक सवाल पूछता हूं कि ये डिफरेंस क्यों होता है। लेकिन मैंने आपको बताया कि डेजर्ट में आपको कैक्टस देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, फिर वहीं पे आप क्या बात करते हैं, वहीं पे आप बात करते हैं माउंटेन्स, तो ऐसे कॉनिफरस ट्रीज देखने को मिल जाएंगे। अभी आगे पढ़ेंगे हम कहीं ट्रॉपिकल डेसिडियस, कहीं ट्रॉपिकल एवरग्रीन, ये तरह तरह के अलग अलग फॉरेस्ट देखने को मिल जाएंगे। तो ये जो अलग अलग फॉरेस्ट देखने को मिल रहे हैं, अलग अलग Vegetation देखने को मिल रहा है, इसमें ये जो डिफरेंस देखने को मिल रहा है, तो what are the reasons for difference, ऐसा अलग अलग क्यों है, सवाल है। अब सवाल का जवाब सुनो, तो अलग अलग क्यों है, आप खुद दोगे इसका जवाब। मैंने आपको पहले भी बताया, ये जो वेरिएशन है तो वेरिएशन आती है Climate के कारण, क्योंकि अब हिमालयाज पे अलग Climate रहता है, डेजर्ट में अलग Climate रहता है, पोल पे अलग Climate रहेगा, सब जगह जब अलग अलग Climate है तो उस Climate के हिसाब से Vegetation भी वहां का अलग अलग होगा, ठीक है। तो natural vegetation of any place depends on the prevailing climate over that area. उस एरिया पे, उस जगह पे जिस तरह का Climate होगा उस तरह का वहां पे Vegetation देखने को मिलेगा, एज सिंपल एज दैट। आ गया समझ में? तो ये सिंपल सी चीज थी कि कहीं भी Vegetation अगर वेरी करता है तो वो डिपेंड करता है किस पे, Vegetation डिपेंड करता है Climate के ऊपर। फाइन, व्हाट्स नेक्स्ट, देखो तो due to due to varied climatic conditions India has a wide range of natural vegetation. अब India में क्योंकि आप अगर देखते हो तो यहाँ पे क्लाइमेटिक कंडीशंस भी बहुत ज्यादा वेरी करती है। जैसे नॉर्थ इंडिया में कुछ Climate है, ठीक है, साउथ इंडिया में कुछ Climate है, वेस्टर्न इंडिया में आप देखो तो डेजर्ट टाइप ऑफ Climate है। तो अब जब Climate वेरी करता है, अगर ब्रॉड सेंस में भी देखा जाए तो हमारी कंट्री जैसे ये इंडिया है, तो इंडिया में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकला हुआ है यहाँ से, ठीक है, ये इक्वेटर है। तो अब क्या होता है कि आधा हमारा ट्रॉपिकल एरिया में आता है, आधा सब ट्रॉपिकल में आता है। तो क्लाइमेटिक जोन जो है हमारे इंडिया का वो बहुत ज्यादा वेरी करता है, अलग अलग है, कहीं पे बहुत ज्यादा बारिश होती है, कहीं पे होती नहीं है। तो due to varied climatic conditions India has a wide range of natural vegetation. हमारा जो नेचुरल Vegetation है तो तरह तरह का Vegetation यहाँ देखने को मिलता है। उस तरह तरह के Vegetation में क्या क्या है, तो जैसे ये सारे फैक्टर्स है। Climate कैसे वेरी करता है, जो क्लाइमेटिक कंडीशंस की हम बात करें तो कहीं पे रेनफॉल ज्यादा है कम है, कहीं पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा है कम है, सॉइल जैसे एक फैक्टर ले लो आप, तो ये सारी चीजें वेरी करती है। और इन सारी चीजों के चलते क्या होता है, इन सारी चीजों के चलते हम देखते हैं आ, क्या कि इन सारी चीजों के चलते Vegetation वेरी करता है। तो ब्रॉडली हमारे पास में पांच तरह के Vegetation है। अब देखो कुछ बुक्स में ये Vegetation को एक्सप्लेन नहीं किया है, सिर्फ ये लिख के दे दिया है, लेकिन हम एक्सप्लेन भी करेंगे आपको, क्यों, क्योंकि ये हो सकता है आगे आपको काम आए। वैसे तो आप सेवंथ क्लास में फिर से पढ़ोगे सारी चीजें, लेकिन फिर भी समझ लेना एक बार, ठीक है। तो देखो tropical evergreen forest, tropical deciduous forest, thorny bushes, ठीक है, या फिर थ्रोनी Vegetation, माउंटेन Vegetation और मैंग्रोव फॉरेस्ट, ये पांच तरह के Vegetation इंडिया में है मेनली। अब ये पांचों तरह के Vegetation हम एक एक करके क्या करेंगे, अलग अलग वीडियो लेक्चर में स्पेसिफिकली समझेंगे, थोड़ी सी आपको डिटेल बताऊंगा, ठीक है। अभी जो कुछ बुक्स आई है नहीं तो उन बुक्स में ये एक्सप्लेन नहीं है, कुछ बुक्स में है। तो हमारा काम क्या है, हम तो पूरी तरह से सारा सब कुछ पढ़ेंगे अच्छे से, ठीक है। तो हम इन सारे टॉपिक्स को क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं आने वाले वीडियो लेक्चर्स में। फाइन, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट पढ़ेंगे। आगे समझ में, ये देखो यहाँ पे क्या है, तो Magnet Brains में क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स, जैसे इस वीडियो लेक्चर में देखा आपने, सारी चीजें एक अरेंज वीडियो लेक्चर फॉर्मेट में अवेलेबल है। आपको क्या करना है, घर बैठ के अपना आराम से सिलेबस कंप्लीट करना है। और सबसे मजे की बात क्या है कि सारे video lectures free of cost available है। फाइन, तो ये सारी चीजें पढ़िए, अपना सिलेबस कंप्लीट कीजिए, अपने जूनियर्स को भी बताइए, सीनियर्स को भी बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के बारे में। देखिए सेकंड पिलर जो है चैप्टर का हमारा, क्या है सेकंड पिलर, Vegetation. अब Vegetation में मैं आपको क्या बता चुका हूं, तो Vegetation में मैं आपको बता चुका हूं कि हमारी कंट्री में depending on the climatic conditions there are five type of vegetation. पांचों टाइप के Vegetation को हम एक एक करके पढ़ते चलेंगे, ठीक। अब देखो पहला Vegetation जो हमारे सामने है, या फिर जो पहले टाइप ऑफ फॉरेस्ट हमारे सामने है, वो है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। अब नाम को समझो पहले, ठीक है, ट्रॉपिकल है और रेन फॉरेस्ट है, दो शब्द इसमें। तो ट्रॉपिकल क्या हो जाएगा, तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ठीक है, ये जीरो डिग्री यहां पे जैसे। तो 23 डिग्री नॉर्थ में, 23 डिग्री साउथ में, ये वाला जो एरिया है पूरा, ये जो ट्रॉपिकल एरिया है, ठीक है, इस ट्रॉपिकल एरिया के बीच में जो रहेगा फॉरेस्ट वो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट कहलाएगा। Tropical rain forest, rain forest आगे लगा दिया मतलब क्या है कि ये ऐसे जंगल होते हैं जहां पे खूब पानी गिरता है, खूब पानी गिरता है तो पेड़ भी क्या होंगे, बहुत डेंस होंगे, ठीक है। अब ट्रॉपिकल एरिया है तो वहां पे ह्यूमिडिटी भी होगी, तो उस तरह से देखो शब्द में पूरा मीनिंग छुपा हुआ रहता है। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मतलब ट्रॉपिकल एरिया में पाए जाने वाले रेन फॉरेस्ट। एक मिनट अब रुको, अब क्या ये फॉरेस्ट इस ट्रॉपिकल एरिया से बाहर नहीं हो सकते? हो सकते हैं, अगर मान लो कहीं पे बहुत ज्यादा बारिश हो रही है, क्लाइमेटिक कंडीशन वैसी है। देखो ये हम जो, जो भी Vegetation में वेरिएशंस देखने को मिलेगा आपको कि कहीं पे और किसी प्रकार का जंगल है, किसी प्रकार के पेड़ पौधे हैं, कहीं पे किसी और प्रकार का जंगल है, किसी और प्रकार के पेड़ पौधे हैं, तो ये जो भी वेरिएशन आपको देखने को मिलेगा ना, ये वेरिएशन किस किस बेसिस पे देखने को मिलेगा, ये क्लाइमेटिक कंडीशन पे। तो जहां पे ऐसी क्लाइमेटिक कंडीशन होगी, मतलब ट्रॉपिकल एरिया मतलब गर्मी होगी और बारिश ज्यादा होगी, वहां पे ये फॉरेस्ट पाया जाएगा, सिंपल, ठीक है। अब देखो क्या है, तो occurs in the area which receives heavy rainfall and high temperature, दो चीज लिख सकते हो आप। तो जहां पे बहुत ज्यादा रेनफॉल रिसीव होगी उन एरियाज में पाया जाएगा, ठीक है। तो अब एक चीज देखो, they are so dense that sunlight doesn't reach the ground. तो यहाँ पे डैम्प Vegetation एक तरह से देखोगे ना, यहाँ पे आप देखो इतना घना है कि यहाँ पे सनलाइट ग्राउंड तक पहुंच ही नहीं पाती है। तो नीचे क्या होता है, नीचे अंधेरा टाइप से होता है। आपने बहुत सारी मूवीज में देखा होगा कि अगर कहीं पे ऐसा आ, आ, सीन है जहां पे आपको ये देखने को मिल रहा है कि जंगल के अंदर है और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, अगर वो अमेज़न वगैरह में शूट की गई है अगर वो मूवी, तो आपको वहां पे ऐसा देखने को मिलेगा कि नीचे जो है तो पत्तियों के बीच में अंधेरा सा दिखता है वहां पे, और फिर अचानक से एक एनाकोंडा आ जाता है वहां पे बड़ा सा, ठीक है। तो वो जो, वो जो मूवी है तो उसका सीन आप देखोगे ना तो वो ट्रॉपिकल एवरग्रीन को दर्शाता है, ठीक। एसएसटी चारों तरफ बिखरी पड़ी है, बस आपको क्या देखना है, ऑब्जर्व करना है उसे, क्लियर। अब आगे क्या है, species of tree shed their leaves at different times of the year. अब क्या होता है कि यहाँ पे पानी बहुत गिरता है, तो ऐसा है कि पेड़ जो है तो पेड़ों को कोई वो नहीं रहता कि हमारे पानी की कमी हो जाएगी तो गर्मियों में पत्ती को हम गिरा दें। जैसे आपने देखा होगा ना कि गर्मियों में मार्च के आसपास क्या होने लगता है, जब समर्स आने वाले रहते हैं तो अधिकतर ट्रीज क्या करते हैं, अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं, पत्तियों को गिरा देते हैं नीचे। क्यों गिरा देते हैं पत्तियों को? क्योंकि उन्हें ऐसा रहता है कि अगर ये पत्तियां रहेगी तो हमारा पूरा ट्रांसपिरेशन के थ्रू पानी बाहर, सन जो है वो सूरज दादा पूरा पानी पी जाएंगे, ठीक है। तो उस ट्रांसपिरेशन के थ्रू जो वाटर लॉस होता है उससे बचने के लिए पेड़ क्या कर देते हैं, अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं। लेकिन यहां पे पानी की अवेलेबिलिटी इतनी ज्यादा है, खूब बारिश हो रही है, तो पेड़ क्या करते हैं, ऐसा नहीं कि गर्मियों में पत्ती गिराना, उनकी जब इच्छा होती तब, ठीक है। तो कोई स्पेसिफिक पीरियड नहीं है कि इस टाइम पीरियड में क्या करना है, हमें लीव्स शेड करना है, ठीक है। Different times of the year, तो अलग अलग टाइम पीरियड में वो अपनी लीव्स को शेड करते हैं यहाँ पे, क्लियर है। सो ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हुआ। अब क्या है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट को इसीलिए एवरग्रीन फॉरेस्ट भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि आप अगर देखोगे दूसरे फॉरेस्ट जो हैं तो आप देखना गर्मियों में वहां पे सूना सूना लगने लगता है। क्यों? क्योंकि पत्तियों ने, सारी ट्रीज ने अपनी लीव्स को शेड कर दिया है, लेकिन यहां पे हमेशा हरा भरा दिखेगा आपको। तो ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन हो गया, फाइन। आगे देखो क्या है, Important trees found in these forest are mahogany, ebony and rosewood. तो ये पेड़ पाए जाते हैं, महागोनी का पेड़, ठीक है, रोजवुड, इबोनी। तो जो अधिकतर क्या होते हैं, जैसे हम ये महागोनी ट्री देखो तो ये हमेशा हरा भरा टाइप से रहेगा आपको, ठीक है, ये इबोनी ट्री हो गया। तो ये पेड़ जो है ये हमेशा क्या रहते हैं, हरे भरे रहते हैं, और इस तरह के पेड़ देखने को मिलते हैं ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में या फिर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जिसे हम कहते हैं। फिर Andaman and Nicobar island, parts of north eastern states and a narrow strip of western slope of Western Ghat are home of these forest, ठीक है। Western strip of western Ghat, ये ध्यान रखना। चलो मैं समझाता हूं क्या, देखो ये आपने अभी तक ये समझ लिया कि कहां मतलब ट्रॉपिकल एवरग्रीन क्या होता है, पाया कहां जाता है। देखो तो ये जो वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट पढ़े थे हमने, वेस्टर्न घाट का जो वेस्टर्न स्लोप है, वेस्टर्न स्लोप मतलब क्या, जैसे ये वेस्टर्न घाट है तो वेस्टर्न घाट का ये वाला जो स्लोप है पूरा, यहां पे पाए जाते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट या फिर ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। क्यों? क्योंकि देखो जब मैंने बताया था आपको क्लाउड्स आएंगे ना, तो सारा भी अभी Climate में पड़ा है आगे, तो जब क्लाउड्स आएंगे तो वो बारिश करेंगे और बारिश जो है तो क्लाउड्स को ये पहाड़ इस तरफ ही रोक लेंगे, तो बारिश इस तरफ होगी। ये जो एरिया रहेगा ये रेन शेडो रहता है, यहां बारिश कम होती है, तो यहां 200 सेंटीमीटर एनुअल रेनफॉल हो जाएगी और यहां पता लग रहा है 20-30 सेंटीमीटर ही हो जाती है। तो क्यों? क्योंकि ये स्लोप के कारण पूरा क्लाउड्स जो आए ना, तो क्लाउड्स का पानी इधर ही गिर गया। देखो क्या होता है, मैं समझाता हूं अच्छे से और एक बार। तो क्लाउड्स इस हाइट पे आ रहे हैं, अब क्लाउड्स को पहाड़ पे चढ़ना पड़ेगा, चढ़ते चढ़ते थक जाएंगे, मतलब वो क्या हो जाएंगे, वो जो ड्रॉप्स है ना वो मॉइस्चर और ज्यादा बढ़ जाएगा, तो वो सारा ड्रॉपलेट पानी का वहीं पे गिर जाएगा, तो इस कारण से बारिश अधिकतर इधर होती है। तो ये एरिया आप देखोगे ना, इस एरिया में क्या पाया जाता है, इस एरिया में ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट पाया जाता है हमारे देश में, क्योंकि यहाँ बारिश बहुत ज्यादा होती है और ट्रॉपिकल एरिया में ही है ये। फिर उसके बाद में आप देखो तो कहाँ पे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में भी पाया जाता है ये, ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे तो मैसन राम वगैरह जो ऐसे एरियाज हैं, यहाँ हिल्स हैं बहुत सारी, तो हिल्स क्या कर लेती हैं, क्लाउड्स को ट्रैप कर लेती है और यहाँ पे बारिश बहुत ज्यादा होती है। तो हमारी कंट्री में ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है तो इन एरियाज में पाया जाता है। आगे तो ना Western Ghats and are the home for this forest. तो अंडमान निकोबार आइलैंड, हाँ ये भी ध्यान रखो। तो ये जो आइलैंड ग्रुप्स है हमारे अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप, तो इन आइलैंड ग्रुप से भी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पाया जाता है। आ गया समझ में? तो ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाला Vegetation हमारा कंप्लीट हुआ। तो अब हमें बहुत सारे Vegetation पढ़ना है, तो ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कंप्लीट हुआ है। अभी अब हम क्या देखेंगे, ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट देखेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। आ गया समझ में यहां तक सारी चीजें, आई होप समझ में आई है। अब इंपॉर्टेंट चीज सुनो, तो Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, ठीक है, जिन्हें आप क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं। सारी चीजों को वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में Magnet Brains आपको दे रहा है। आपको क्या करना है, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। सबसे मजेदार बात क्या है कि ये सारे video lectures free of cost available हैं। आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है, मिलके साथ में पढ़ना है, आराम से अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। फाइन, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगले टॉपिक के साथ मिलते हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट के बारे में। ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट क्या है? सबसे पहली चीज देखो, पिछले वीडियो में मैंने आपको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के बारे में बताया, जो एवरग्रीन रहते हैं, जो जहां पे बारिश ज्यादा होती है। अब ट्रॉपिकल एवरग्रीन और ट्रॉपिकल डेसिडियस दोनों फॉरेस्ट कहां पे पाए जाते हैं? दोनों ही ट्रॉपिकल एरिया में पाए जाते हैं। बोलोगे सर डिफरेंस क्या है? तो डिफरेंस समझो, देखो डिफरेंस क्या है कि दोनों ही ट्रॉपिकल एरिया में पाए जाने वाले हैं, 23 डिग्री से 23 डिग्री नॉर्थ साउथ रिस्पेक्टिवली। लेकिन क्या है कि डेसिडियस फॉरेस्ट जो रहते हैं वो कम पानी में ग्रो करते हैं। कम पानी मतलब ऐसा नहीं चार पांच बूंद डाल दो खत्म हो गया काम। कम पानी इन द सेंस कि जितना पानी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट को लगता है उतना पानी ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट को नहीं लगता है। या फिर ऐसे समझो कि वो एरियाज जहां पे बहुत ज्यादा बारिश होती है वहां ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, और वो एरियाज जहां पे बहुत ज्यादा बारिश नहीं होती है वो ट्रॉपिकल डेसिडियस। अभी समझो अगली चीज क्या है कि यही चीज आप क्लास सेवंथ में भी पढ़ोगे, यही चीज आप क्लास नाइन्थ में भी पढ़ोगे, यही चीज आप क्लास इलेवेंथ में भी पढ़ोगे, ठीक है। फिर बोलोगे सर बार बार क्यों पढ़ना है? क्योंकि आपको अलग अलग और एक्सप्लेन करेंगे। जैसे अभी मैंने बोल दिया बहुत पानी कम पानी, लेकिन सेवंथ में आपको पूरा रेंज मिलेगा कि कितने सेंटीमीटर कितने सेंटीमीटर नहीं है, ठीक है। तो मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं कि क्लास सिक्स्थ जो है, तो क्लास सिक्स्थ की Geography आपके लिए एक फाउंडेशन है, इसे अच्छे से समझ लो बस। तो एक जो फॉरेस्ट होता है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होता है जिसे हमने डिस्कस कर लिया, दूसरा जो है वो है ट्रॉपिकल डेसिडियस जिसे अब हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो आ, क्या होता है, in a large part of our country we have this type of forest. जैसे मैंने एवरग्रीन बताया आपको, तो वेस्टर्न घाट की एक स्ट्रिप पे देखने को मिलेगा, अंडमान निकोबार आइलैंड और लक्षद्वीप में, और उसके अलावा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में, उतने में ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है। लेकिन हमारी कंट्री का जो मेजर पार्ट है, हमारी कंट्री के मेजर पार्ट में ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट पाए जाते हैं। Fine, tropical deciduous forest major part में पाए जाते हैं। क्या होता है देखो आप इनका, तो they are less dense. Rain forest बहुत घने जंगल होते हैं, एकदम पैर रखने की जगह नहीं है, बहुत ज्यादा घने जंगल होते हैं, लेकिन दे आर लेस डेंस, ठीक है। तो लेस डेंस समझ में आ रहा है? देखो ये बच्चा अकेला घूम रहा है वहां पे, तो यहां भी पेड़ है, यहां भी पेड़ है, यहां भी पेड़ है, लेकिन उतना ज्यादा क्या है, डेंसली वेजिटेटेड नहीं है, बहुत ज्यादा Vegetation नहीं है। फिर क्या है, they shed their leaves in a particular time of the year. किसी एक स्पेसिफिक पर्टिकुलर टाइम में क्या होता है, पत्तियां अपने, ये पेड़ जो है डेसिडियस पेड़, ये पत्तियां अपने गिरा देते हैं। क्यों? वही वाला कारण है, पानी बचाने के लिए। गर्मियों में यूजुअली तो मार्च अप्रैल वाला जो टाइम पीरियड रहता है वहां पे क्या होता है, लीव शेडिंग पीरियड होता है इनका। तो सारे डेसिडियस फॉरेस्ट के जो ट्रीज होते हैं वो अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं नीचे, ताकि क्या हो, ताकि पानी जो है, ठीक है, पानी कौन सा पानी, जो इवापोरेशन और ट्रांसपिरेशन के थ्रू, पत्तियों के थ्रू पानी इवापोरेट हो जाता है ना, उस पानी को रोक लिया जाए, ठीक है, उस पानी को बचा लिया जाए। तो they shed their Leaves in a particular time of the year, that is during April और मार्च, ठीक है, मार्च अप्रैल। तो important trees of these forest are sal, teak, peepal, neem and शीशम। कौन से पेड़ पाए जाते हैं? तो ये सारे पेड़, साल, टीक, पीपल, मतलब जैसे आपने सुना होगा ना सागवान का पेड़, शीशम का पेड़, नीम का पेड़, ये तो देखे भी होंगे आपने। तो ये सारे पेड़ पाए जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये देखो इमेज में आपकी बुक में जो दिया उसमें भी ये बताया गया है क्या कि ये पत्तियां गिर रही है अपनी, साल के एक टाइम पीरियड में अपनी पत्तियों को ये शेड कर देते हैं। फाइन। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे सुन लो, समझ लो अच्छे से, वो क्या है? वो ये है कि हो सकता है जो कुछ बुक्स ऐसी भी पब्लिश हुई है एनसीईआरटी की जो अभी लेटेस्ट पब्लिश हुई है, जो सीजन स्टार्ट होने के बाद में पब्लिश हुई है, तो उसमें ये एक्सप्लेन नहीं किया गया है, बस नाम लिख दिया ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। लेकिन अब क्योंकि हमारा काम क्या भैया, हमारा काम तो ये कि आपको बहुत अच्छी तरह से पढ़ाना, तो हम उसको थोड़ा थोड़ा एक एक वीडियो लेक्चर में शॉर्ट में समझते चल रहे हैं, ठीक है। I hope you will not mind it, आपको ऐसा नहीं लगेगा कि यार क्यों पढ़ा रहे हैं, बुक में तो दिया ही नहीं है, लेकिन पढ़ना जरूरी है क्योंकि, ठीक। तो ये सारे पेड़ पाए जाते हैं जैसे साल, टीक, पीपल, नीम एंड शीशम। फिर क्या है, they are found in Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Bihar, Jharkhand, Chhattisgarh, Orissa and in parts of Maharashtra. जैसा मैंने आपको बताया कि मेजर पार्ट इसी फॉरेस्ट से कवर होता है। तो देखो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, पार्ट्स ऑफ महाराष्ट्र, उड़ीसा, झारखंड, ठीक है, नीचे भी चले जाओ आंध्र प्रदेश, तो इतने पूरे एरिया में ट्रॉपिकल डेसिडियस, ये जो लाइट ग्रीन दिख रहा है आपको, ये वाला जो पार्ट है, तो यहाँ पे ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट पाए जाते हैं। आया समझ में? So this was all about tropical deciduous forest. इसी के साथ हमारा यार टॉपिक कंप्लीट होता है। Magnet Brains पे आपको क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी सब्जेक्ट्स के आ, मतलब सारे चैप्टर्स, चैप्टर्स के भी सब टॉपिक्स बिल्कुल इसी तरह से जो वीडियो लेक्चर आपने देखा, सब कुछ वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में, एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप घर बैठे आराम से पढ़ सकते हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। मजे की बात कि ये सारे video lectures free of cost available हैं। आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है और Magnet Brains के साथ में जुड़ना है, और ये फैमिली, ये जो फैमिली है पूरी, इसे हम, हमें क्या करना है और बड़ा बनाना है। फाइन, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं अगले Vegetation के साथ में। टाइप्स ऑफ Vegetation पढ़ रहे हैं, तो अगला Vegetation जो होगा हमारा नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, थ्रोनी बुशेस के बारे में पढ़ेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे थॉर्नी बुशेस के बारे में। ये जो हमारा अगला टाइप ऑफ Vegetation है वो है थॉर्नी बुशेस। थॉर्नी बुशेस मतलब क्या होता है? देखो थॉर्नी मतलब जिसमें कांटे हों, तो कांटे वाली जो बुशेस, जो छोटे छोटे से क्या होते हैं, झाड़ियां होती है ना जो, वो थॉर्नी बुशेस में आती हैं, ठीक है। अब ये भी एक तरह का Vegetation है, आप ये नहीं बोल सकते हो कि थॉर्नी बुशेस जो है वो Vegetation नहीं है। क्यों? क्योंकि जैसे हम देखते हैं तो इस तरह का Vegetation एक स्पेसिफिक क्लाइमेटिक कंडीशन में पाया जाएगा, जहां गर्मी बहुत ज्यादा हो, बारिश बहुत कम हो, तो वहां पे ऐसे ही पेड़ पौधे देखने को मिलेंगे, ठीक। अब देखो क्या है, तो this type of vegetation are found in dry areas of the country. Country के जो सूखे एरियाज हैं, सूखा कहां पे पड़ता है कंट्री में, अब देखो तो आपको पता है कि डेजर्ट जो है, तो डेजर्ट में बारिश कम होगी तो वहां पे सूखा रहने वाला है। उसके बाद में क्या होता है, प्लेटू जो है ना, तो ईस्टर्न, मैंने आपको वेस्टर्न घाट बताया था पिछले वीडियो में। अब वेस्टर्न घाट का जो वेस्टर्न स्लोप है, इस साइड वाला जो हिस्सा रहेगा, यहाँ पे तो खूब बारिश हो रही है, लेकिन ये रेन, रेन शेडो एरिया हो जाते हैं, मतलब यहाँ तक क्लाउड्स पहुँच नहीं पाते हैं। अब क्या होगा, क्लाउड्स फिर आगे चले जाएँगे। तो ये वाला जो ईस्टर्न स्लोप होता है, ये वेस्टर्न घाट का, ठीक है, वेस्टर्न घाट का जैसे आप देखोगे तो वेस्टर्न घाट का जो ईस्टर्न स्लोप है ना, ये ईस्टर्न स्लोप, यहाँ पे भी क्या होता है, ड्राई एरिया है। तो यहाँ पे जो Vegetation डेवलप होने वाला है, यहाँ पे जो Vegetation ग्रो होने वाला है वो कौन सा होगा, यहाँ पे जो Vegetation ग्रो होगा वो होगा थॉर्नी बुशेस, ठीक है। अब देखो, the leaves are in the form of spines to reduce the loss of water. बहुत छोटी पत्तियाँ ना के बराबर होती है, अगर होती भी है तो, या फिर क्या होंगे, कांटे होंगे। क्यों होंगे, तो देखो ताकि जो वाटर लॉस है वो ना हो। वाटर लॉस कैसा ना हो, अब छोटी पत्तियाँ है तो क्या ही सूरज दादा पानी खींच पाएँगे उसमें से, ठीक है, पोर्स बहुत पोर्स होंगे लेकिन वो छोटी पत्तियों से ट्रांसपिरेशन नहीं होगा। अब मान लो जैसे केले का पत्ता देखा आपने, इतना बड़ा होता है, उसमें से ट्रांसपिरेशन खूब होता होगा। सूरज दादा क्या करते होंगे, पाइप लगा के ट्रांसपिरेशन कर लेते हैं उसमें, वो ग्लूकॉन डी वाला एक ऐड आता है ना, उस तरह से। लेकिन अब मान लो डेजर्ट में जो थॉर्नी बुशेस हैं या फिर जो Vegetation है भी, तो उसमें बबूल का पेड़ होता है। जैसे अब एक एग्जांपल में हम देखेंगे तो बबूल, अब बबूल का पेड़ पाया जाता है यहाँ पे, कहाँ पे, थॉर्नी बुशेस वाला जो Vegetation होता है वहाँ पे, तो उसकी पत्तियाँ कितनी छोटी होती है, कैसे ट्रांसपिरेशन होगा। फिर क्या होता है, कांटे होते हैं यहाँ, तो थॉर्नी जो बोल रहे हैं ना, तो जैसे कैक्टस देखोगे आप, कैक्टस में कांटे होते हैं। तो ये Vegetation क्या है, देखो हरियाली पहले ही बहुत कम है, अब हरियाली कम है तो उसके चलते क्या होता है कि अगर कोई जानवर है, मान लो कैमल है, उसने देख लिया कि भैया यहाँ तो हरा दिख रहा है कुछ, तो, तो खा लेंगे इन्हें, ठीक है। और यहाँ डेजर्ट में सर्वाइव करना इतना मुश्किल है, तो कैक्टस क्या बोलता है कि भगवान मुझे तो कांटे दे दो बस थोड़े से, तो कांटे लगा दिए कैक्टस के ऊपर। नेचुरली क्या पाए जाते हैं, कांटे पाए जाते हैं, ताकि क्या हो कि वाटर लॉस ना हो, पानी खत्म ना हो उनका, वो बचे रहे, कोई खाए ना उन्हें जानवर, इस तरह से। फिर उसके बाद में जो पोर्स रहते हैं तो पोर्स से कांटे निकल आते हैं तो इवोपरेशन भी नहीं होता है। तो इस तरह से बहुत एडेप्टेबल रहता है, मतलब जैसा Climate वैसा Vegetation. मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था इंटर रिलेशन होना चाहिए। तो the leaves are in the form of spines to reduce loss of water. Cactus, काहिर, बाबुल, ठीक है, बबूल, कीकर आर इंपॉर्टेंट। तो ये इस तरह के कुछ पेड़ पौधे पाए जाते हैं। ये सारे पेड़ पौधे कहां पे, थॉर्नी बुशेस वाला या फिर जो ड्राई एरिया होता है जहां पे बारिश कम होती है, जहां पे इस तरह का Vegetation देखने को मिलेगा, ये पेड़ पाए जाएँगे, ठीक है। This is found in the state of Rajasthan, Punjab, Haryana, eastern slopes of Western Ghat and Gujarat. अब पाया कहां जाता है India में इस तरह का Vegetation जो है, तो राजस्थान के वेस्टर्न स्लोप्स वगैरह, मतलब राजस्थान का पूरा वेस्टर्न पार्ट जो होता है, ठीक है, कुछ कुछ पार्ट हरियाणा पंजाब का जो जहां पे ड्राई रीजन है, बारिश नहीं हो पाती है। फिर उसके बाद में ईस्टर्न स्लोप, ठीक है, eastern slope of Western Ghat. ये क्यों है मैंने समझा दिया आपको, एक बार फिर से बता देता हूं कि क्लाउड्स आएँगे तो सारा प्रेसिपिटेशन इधर हो जाएगा, ये वाले एरिया पे बारिश नहीं हो पाएगी। ड्राई एरिया, ड्राई एरिया में Vegetation थॉर्नी बुशेस वाला, आगे समझ में। तो हर चीज को क्या करके पढ़ा करो, रिलेट करके पढ़ा करो, तब मजा भी आएगा, समझ में भी आएगा, रटना भी नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपने समझ लिया है। Fine, so this was all about thorny bushes, clear. ये और देख लो, तो इस तरह से, ऐसा नहीं कि पेड़ होते नहीं है, पेड़ होते हैं लेकिन बहुत कम होते हैं, और पेड़ का क्या होता है, इनिशियल लेवल पे सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल होता है कम पानी में, तो वैसे ही पेड़ ग्रो कर पाते हैं। जैसे बबूल है तो बबूल में क्या है ना, ज्यादा पत्तियां होती है, कांटे कांटे होते हैं, तो वो सर्वाइव कर जाता है, ठीक है। तो ऐसे पेड़ देखने को मिलते हैं। और जानवर भी देख लो वहां पे, तो ऊंट देख रहे हैं कि अब क्या तो खाएंगे, इनमें कांटे लगे हैं, ठीक, ये सारी चीजें रहती है। आई होप सारी चीजें समझ में आई आपको। किसी प्रकार का डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं आप, फाइन। एक इंपॉर्टेंट चीज, Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सारे सब्जेक्ट्स, सारे सब्जेक्ट्स मतलब सारे सब्जेक्ट्स, ठीक है। तो जैसे आपने एसएसटी पढ़ा, साइंस भी है, मैथ्स भी है, इंग्लिश भी, हिंदी भी है, कुछ कोर्सेज अभी चल रहे हैं, कुछ कोर्सेज आने वाले हैं, मतलब मिलेगा सब कुछ, लेकिन चिंता मत करो। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में आप, आप क्या कर सकते हैं, अपना सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है, बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं। हर चीज के वीडियो लेक्चर आपको अवेलेबल हैं। मजेदार बात क्या है कि सारे video lectures free of cost available हैं। तो अब किस चीज की चिंता है आपको ये बताइए, ठीक है। अपने जूनियर्स को भी बताओ, अपने सीनियर्स को भी बताओ, और मिलकर सारे लोग, सभी लोग अपना सिलेबस कंप्लीट करो घर बैठे बिना किसी चिंता के। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम अगला Vegetation जो है, ठीक है, थॉर्नी बुशेस हो गया हमारा, अब हम माउंटेन Vegetation के बारे में पढ़ेंगे कि पहाड़ों पे किस तरह का Vegetation होता है। क्लियर है? Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे माउंटेन Vegetation के बारे में। माउंटेन Vegetation क्या होता है, समझिए इस चीज को। तो जो पेड़ पौधे हमें कहां देखने को मिलते हैं, पहाड़ों पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब क्या हो रहा है, हमने देखा कि अभी तक अलग अलग तरह के Vegetation देख लिए हमने, ट्रॉपिकल एवरग्रीन, ट्रॉपिकल डेसिडियस, ठीक है, थॉर्नी फॉरेस्ट देखिए, थॉर्नी बुशेस जो होते हैं, और अब जो अगला Vegetation हमारे सामने वो है माउंटेन Vegetation. अब माउंटेन Vegetation आप दो शब्द से बना हुआ है, पढ़ते से समझ में आ जाएगा कि जो पहाड़ों पे पेड़ पौधे पाए जाते हैं, पहाड़ों पे जिस तरह का Vegetation होता है वो माउंटेन Vegetation होता है। अब मजेदार चीज क्या है पता है कि माउंटेन Vegetation जो it varies according to the variation in height. अब माउंटेन क्या होते हैं, माउंटेन ये भी होंगे, ये भी होंगे, ये भी होंगे, ये भी होंगे, और ये बोर्ड के बाहर भी जा सकते हैं हम। तो माउंटेन की हाइट वेरी करती है, ठीक है। अब इतना ऊंचा जो माउंटेन है उस पे अलग तरह का Vegetation होगा, इतने ऊंचे पे अलग तरह का Vegetation होगा, इतने ऊंचे पे अलग तरह का Vegetation होगा, इतने ऊंचे पे अलग तरह का Vegetation होगा, और बहुत ऊंचे पे Vegetation होगा भी ही नहीं। जैसे आप देखोगे माउंट एवरेस्ट जो है, तो माउंट एवरेस्ट के ऊपर पेड़ थोड़ी ना लगेंगे कोई, क्यों? क्योंकि वो इतनी हाइट पे पहुंच गया कि वहां प्लांट्स सर्वाइव ही नहीं कर सकते। वहां पे क्या मिलेगा आपको, तो वहां पे आपको एक तरह से एल्गी वगैरह मिलेंगे, ठीक है। तो उस तरह से वहां पे आपको कोई बड़ा Vegetation मिलना ही नहीं, Vegetation के नाम पे कुछ नहीं होगा, पेड़ पौधे होंगे नहीं, ऑक्सीजन की कमी रहती है वहां पे, ठीक है। क्यों? क्योंकि प्रेशर भी जो रहता है, मैंने बताया था आपको कि नीचे की तरफ क्या रहता है, हमारा प्रेशर सही रहता है, ऊपर जैसे जाओगे तो लो प्रेशर क्रिएट होने लगता है, तो ऑक्सीजन वगैरह की कमी देखने को मिलेगी आपको, ठीक है। तो अब देखो क्या माउंटेन Vegetation जो है, तो mountain vegetation it varies according to the variation in height. तो अब आप पहाड़ में किस Vegetation की बात करोगे, तो यहाँ पे एक चीज सीधी सी है, सिंपल सी समझ लो, with the increase in height there is fall in temperature. जैसे जैसे आप क्या करते जाओगे, पहाड़ पे ऊपर चढ़ते जाओगे, पहाड़ की हाइट बढ़ते जाएगी, मतलब आप नहीं चढ़ रहे हो लेकिन पहाड़ ऊंचे होते जाएंगे जैसे, तो वहां पे टेम्परेचर गिरते जाएगा, पता है ना आपको। तो क्या होता है कि हम देखते हैं कुछ पहाड़ों पे यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, जो छोटे पहाड़ है तो पेड़ पौधे जंगल देखने को मिलेगा, लेकिन वही चीज अगर पहाड़ बहुत ऊंचे हैं तो आपको यहाँ पे टेम्परेचर गिरने के कारण, मतलब टेम्परेचर बहुत ज्यादा नीचे आ जाता है, माइनस में चले जाता है टेम्परेचर, तो यहाँ पे आपको बर्फ ही बर्फ दिखेगी, पेड़ पौधे नहीं दिखेंगे। जैसे हिमालयन रेंजेस में पीक जो रहते हैं तो सफेद चादर में ढके हुए पहाड़ देखने को मिलेंगे आपको, लेकिन छोटे पहाड़ों पे आपको क्या देखने को मिलेंगे, पेड़ पौधे देखने को मिलेंगे, सिंपल। तो अब क्या होता है, तो हम एक एवरेज रखते हैं at the height between five fifteen hundred metre and 2500 metre, most of the trees are conical in shape. तो माउंटेन Vegetation को हम ऐसे ले लेते हैं कि एक स्पेसिफिक हाइट के बाद में, जैसे 1500 से 2500 इतने मीटर के हाइट के बीच में क्या होता है, जो पेड़ पाए जाते हैं माउंटेन्स पे वो कॉनिकल फॉरेस्ट होते हैं। कॉनिकल फॉरेस्ट क्या होता है, आइसक्रीम का कोन होता है, ठीक है, तो उसे कोन कहते हैं हम, क्यों? क्योंकि कोन की तरह होता है, मतलब उल्टा कर दो यहाँ पे आइसक्रीम आपकी गिर जाएगी ऐसा, या फिर ऐसी वाली आइसक्रीम ले लो, क्लियर। तो ये इस तरह के पेड़ होते हैं कोनिकल, जिनके पेड़ का टॉप क्या होता है, टॉप थोड़ा सा पहाड़ों की तरह होता है, जो समिट होता है वो क्या होता है, बहुत स्मॉल होता है, बेस धीरे धीरे आते आते ब्रॉड हो जाता है। ऐसे पेड़ पाए जाते हैं। अब ऐसे पेड़ देखो, मैंने आपको पहले बताया कि सब कुछ अडेप्टेबल होता है, क्योंकि यहाँ पे स्नोफॉल होती है ना, तो ये पेड़ क्या करते हैं, वो स्नो को नीचे की तरफ क्या कर देते हैं, स्लाइड करवा देते हैं स्नो को। और अगर मान लो पेड़ ऐसे होते हैं कि ऐसी पत्तियां निकल रही है अलग अलग, तो फिर तो क्या होता है, पेड़ टूट ही जाते हैं, क्यों? क्योंकि स्नोफॉल में वजन मरता है और पेड़ की डालियां जो शाखाएं जो है वो नीचे गिर जाती। तो इस सेंस में क्या है, बहुत Climate के हिसाब से, वहां की सिचुएशन के हिसाब से अडेप्टिव प्लांट्स होते हैं। ये अडेप्टिव प्लांट्स हमने देख लिया यहाँ पे, फाइन। आगे देखो अगली, अगली चीज क्या है, तो these trees are called coniferous forest, क्योंकि कॉनिकल होते हैं शेप में, तो उन पेड़ों को क्या कहा जाता है, जब पेड़ कैसे होंगे, कोनिकल होंगे, तो उन पेड़ों का नाम भी होगा कोनीफेरस। कोनीफेरस, अब कोनीफेरस में एग्जाम्पल में हम अगर देखें तो जैसे चीर, पाइन, ठीक है, देवदार, ये सारे पेड़ पाए जाते हैं। चीर, पाइन, देवदार are important trees of these forest. तो जैसे पाइन ट्री देखो आप यहाँ पे, ठीक, आप बोलोगे सर ये तो कोन है नहीं, लेकिन आप देखोगे लीव्स के बाद में तो ऐसा कोन बना रहा है, ठीक है, यहाँ पे देखो ये ऊपर से टॉप जो इसका कोनिकल होते जा रहा है, तो ये कोनिकल ट्रीज इस तरह के पाए जाते हैं, इन्हें कोनिफेरस फॉरेस्ट कहा जाता है। फाइन, ये देख लो, ये मतलब जो आपकी बुक में दिया है ना, तो बुक के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ये कोन लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। और मैंने बता दिया कारण क्या है कि कारण ये होता है कि वो अडेप्टेबल हो उस तरह से, मतलब कि स्नोफॉल वगैरह होता है वहां पे, तो सर्वाइव करने के लिए उन्हें कोनिकल शेप लेना ही पड़ता है पेड़ों को। अब देखो यहाँ पे जैसे मैंने वेरी अकॉर्डिंग टू हाइट बताया ना, तो इस हाइट पे माउंटेन में आप देख रहे हो तो यहाँ पे आपको पेड़ दिख रहे हैं, ये पेड़ दिख रहे हैं, लेकिन और पीछे की ये हिल्स देखो, हो सकता है उतना क्लियर ना हो, लेकिन व्हाइट व्हाइट समझ में आ रहा है। तो व्हाइट व्हाइट क्या है, यहाँ Vegetation नहीं है, यहाँ बर्फ जमा हुआ है पूरा। तो क्लासिकल एग्जाम्पल जो है माउंटेन Vegetation का वो हिमालयन माउंटेन रेंज है। हिमालयन माउंटेन रेंज में जैसे हमने तीन रेंज पढ़ी थी, अब आपका होमवर्क, आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में तीन रेंज कौन कौन सी है। तो ये जो नीचे की दो रेंजेस है तो यहाँ पे फिर भी आपको बहुत ज्यादा Vegetation देखने को मिलेगा। जो तीसरी रेंज है ये, ठीक है, बड़ी वाली जिसमें हाइट बहुत ज्यादा है, तो इस रेंज में क्या होता है कि आधे माउंटेन्स में तो आपको देखने को मिल जाएगा पेड़, लेकिन माउंटेन्स का ऊपर वाला जो हिस्सा रहता है तो वहां पे बर्फ ही बर्फ है, ठीक है। तो ये सारा सब कुछ हमने डिस्कस किया माउंटेन Vegetation के बारे में। किसी को किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. इसी के साथ हमारा माउंटेन Vegetation भी कंप्लीट होता है। अब एक और Vegetation बचा है जो कौन सा है, जो है मैंग्रोव Vegetation, मैंग्रोव फॉरेस्ट। तो मैंग्रोव फॉरेस्ट क्या होते हैं, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे, समझेंगे अच्छी तरह से। फाइन, यहां तक सारी चीजें क्लियर होना चाहिए। क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी सब्जेक्ट्स के चैप्टर, चैप्टर्स के सब टॉपिक्स, सारी चीजें Magnet Brains पे अवेलेबल है। मजेदार बात क्या है कि Magnet Brains पे ये सारा सब कुछ वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में अवेलेबल है और ये सारे video lectures free of cost available है। आपको क्या करना है, घर बैठ के आसानी से पढ़ना है, अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, अपने जूनियर्स और अपने सीनियर्स को भी बताना है। फाइन, और इसी तरह से हम क्या कर सकते हैं, हमारी फैमिली को और बड़ा कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगले Vegetation के साथ मिलते हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम मैंग्रोव फॉरेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। अभी तक हमने क्या देखा इस चैप्टर में, तो Climate हमारा कंप्लीट हो चुका है। Vegetation में हमने ट्रॉपिकल डेसिडियस, ट्रॉपिकल एवरग्रीन, ठीक है, जो रेन फॉरेस्ट होते हैं, माउंटेन फॉरेस्ट, थ्रोनी बुशेस, तो ये सारा सब कुछ देख चुके हैं। अब जो हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं, वो है मैंग्रोव फॉरेस्ट। मैंग्रोव फॉरेस्ट का मतलब क्या होता है, देखो मैंग्रोव कहीं ना कहीं मैंगो आ गया पिक्चर में। आपको ऐसा लगता होगा कि मैंग्रोव फॉरेस्ट में कहीं ना कहीं आम लगते होंगे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता था जब मैं सिक्स्थ क्लास में था। तो मैं आपको क्लियर कर देता हूं अभी कि मैंग्रोव फॉरेस्ट का मैंगो से दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ ऐसा कह सकते हैं कि नाम राइमिंग जम रही कि मैंग्रोव मैंगो, बाकी ऐसा कुछ नहीं है, क्लियर। तो मैंग्रोव और मैंगो का कोई संबंध नहीं, यहाँ पे समझो क्या चीज है। तो मैंग्रोव फॉरेस्ट एक स्पेसिफिक टाइप के फॉरेस्ट होते हैं जो कोस्टल एरियाज में पाए जाते हैं, which can survive in saline water. सारी चीजें समझाता हूं। अब देखो यहाँ पे आप, यहाँ पे आप पेड़ों को जो देख रहे हो तो इसमें आपको आम कहीं नहीं दिखेगा, लेकिन आप पेड़ों की जड़ों को अगर देखोगे तो ये इस तरह के फॉरेस्ट एरियाज होते हैं जो टाइड कोस्टल एरियाज पे पाए जाते हैं, ठीक है। तो जैसे ये कोस्टल एरियाज है, क्लियर। कोस्टल एरिया समझते हो ना, जो समुद्री तट होता है जहां पे समुद्र से जमीन जो मिल रही है, तो कोस्टल एरियाज में ये मैंग्रोव फॉरेस्ट पाए जाते हैं। ये ऐसे फॉरेस्ट होते हैं जिनकी रूट्स आधी सबमर्ज्ड होती है। अब देखो ये रूट्स ऐसी है जो जमीन पे भी उठी हुई दिख रही है आपको। अब आप बोलोगे ये तो अजीब पेड़ है, मतलब इनकी, इन पेड़ों की जड़ें कहाँ रहती है, आपको रूट्स जमीन पे दिख रही है, ठीक है। ऊपर भी देखो तो ये आधा डूबा हुआ पेड़ है और आधा आधी जो रूट्स है उसके वो बाहर निकली हुई है। तो ये उस तरह के पेड़ होते हैं जो सबमर्ज रहते हैं, रूट्स जो रहती है आधी सबमर्ज रहती है और आधी आपको पानी के ऊपर दिख रही होगी, और उसी के साथ साथ में सलाइन वाटर में सर्वाइव करने वाले। सलाइन वाटर मतलब क्या होता है? जो नमकीन पानी होता है, मतलब नमक वाला जो पानी होता है, क्योंकि आप देखोगे समुद्र में नमक होता है और ये कोस्टल एरियाज पे पाए जाते हैं, तो इनकी ये पेड़, ये जो पेड़ होते हैं ये ऐसे एडेप्टेबल होते हैं कि ये क्या कर सकते हैं, सलाइन वाटर में सर्वाइव कर सकते हैं। तो these forest can survive in saline water, saline water में सर्वाइव कर सकते हैं। They they are found mainly in Sundarbans in West Bengal and in Andaman and Nicobar island. अब पाए कहां जाते हैं? तो देखो सुंदरबन में पाए जाते हैं। सुंदरबन कहां है? तो मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं कि गंगा और यमुना रिवर जो है, ठीक है, जब हम फीचर्स पढ़ रहे थे तब मैंने आपको बताया था कि गंगा और यमुना रिवर जो है तो क्या करती है, गंगा और सॉरी गंगा और ब्रह्मपुत्रा रिवर जो है, ठीक है, तो ये देखो ये यहां से हमारी गंगा रिवर आएगी, क्लियर, और यहां से आएगी जैसे ब्रह्मपुत्रा, तो ये गंगा और ब्रह्मपुत्रा बांग्लादेश में जाती है, बांग्लादेश में जाने के बाद में यहाँ पे ये सुंदरबन डेल्टा बनाती है, क्लियर। डेल्टा क्या होता है, ध्यान करो, मैंने बताया था ये रिवर है और रिवर जब फिंगर लाइफ लाइक प्रोजेक्शन बनाती है और अलग अलग ब्रांचेस में निकल जाती है समुद्र में मिलने से पहले, ठीक है, ये रिवर आ रही है, ये समुद्र है, तो समुद्र में मिलने से पहले जब अलग अलग ब्रांचेस बनाती है वो डेल्टा होता है। तो सुंदरबन डेल्टा जो है, ये सुंदरबन डेल्टा है यहाँ पे, तो सुंदरबन डेल्टा में बहुत ज्यादा मैंग्रोव्स पाए जाते हैं, ठीक है। और देखो सुंदरबन डेल्टा का नाम सुंदरबन क्यों रखा है, इसलिए नहीं रखा है कि ये वो आ, मतलब टप्पू के पापा का साला है, ठीक। सुंदरबन डेल्टा का नाम सुंदरबन इसलिए रखा है क्योंकि वहां पे सुंदरी ट्री पाए जाते हैं। ये सुंदरी क्या होता है, ठीक है, तो ये सुंदरी पेड़ होते हैं, ठीक है, एक स्पीशीज है, एक मैंग्रोव फॉरेस्ट की स्पीशीज है ये, ये सुंदरी ट्री है। तो जहां सुंदरी ट्री पाए जाते हैं उस पूरे के पूरे डेल्टा को सुंदरबन डेल्टा बोलते हैं, ठीक है। तो अहमदाबाद वाले सुंदर नहीं है। तो Sundari is well known species of trees in mangrove forest after which Sundarban have have been named. आया समझ में आपको यहां तक? तो अंडमान निकोबार आइलैंड भी पता है आपको कहां है हमारे, तो अंडमान निकोबार आइलैंड देखो यहाँ पे, ये यहाँ अंडमान निकोबार आइलैंड है। तो अब अंडमान निकोबार आइलैंड में क्या है, क्योंकि ये पूरी तरफ से चारों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, तो जो Vegetation वहां पे एक तरह से क्या करने वाला है, सर्वाइव करने वाला है। तो इंटीरियर पार्ट जमीन आइलैंड के अंदर तो मान लो दूसरे पेड़ मिल जाएंगे आपको, लेकिन कोस्टल एरिया पे आइलैंड को चारों तरफ से मैंग्रोव Vegetation ने घेरा हुआ है। क्लियर है? अब एक चीज और समझ लो मैंग्रोव Vegetation की, मैं आपको एक्स्ट्रा बताते चल रहा हूं कि इसकी विशेषता यह है कि जब टाइड्स आती है ना बहुत तेज, टाइड्स आती है या फिर किसी प्रकार की क्या आती है, वेव्स आती है बहुत तेज, तो आ, वेव्स में क्या होने वाला है, वेव्स में जैसे ये पानी क्या होने वाला है, जैसी लहरें बढ़ेगी, अब लहरें बढ़ेंगी और कोस्टल एरिया है तो कोस्टल एरिया पे लहरें टकराएंगी, तो हो सकता है कि अगर मैंग्रोव Vegetation ना होते तो लहर बढ़ती हुई लहर पानी अंदर तक ले जाती है। लेकिन मैंग्रोव Vegetation क्या करता है, मैंग्रोव ट्रीज क्या करते हैं, तो ये लोग, ये पेड़ जो रहते हैं तो और ये इस तरह से रहते हैं, साथ ही साथ निभाना वाली स्टाइल में रहते हैं, ठीक है। सारी रूट्स जो रहती है पेड़ों की, जैसे ये रूट्स हैं, ठीक, तो सारे पेड़ों की ये पेड़ है तो सारे पेड़ों की रूट्स आपस में इंटरलॉक्ड रहती है। अब इंटरलॉक्ड रहती तो हम चेन खेलते थे बचपन में, ठीक है, तो चेन में ऐसे हाथ पकड़ लेते, फिर उधर से कोई धकाएगा तो हम पीछे नहीं जाएंगे ना। तो अब क्या होता है कि जब वेव्स आती बहुत तेज, तो क्योंकि इंटरलॉक्ड रूट्स रहती, वेव्स ऐसे तेज आएंगी तो ये वेव्स को रोक लेते हैं, तो ये कहीं ना कहीं सुनामी वगैरह वाले सिचुएशन में साइक्लोन जब आते हैं तो बहुत मददगार साबित होते हैं। और ये बहुत ज्यादा क्या करते हैं, ऑक्सीजन भी रिलीज करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को इंटेक भी करते हैं। ये मैंग्रोव Vegetation मैंने बताया। मुझे बताया आपने ट्रॉपिकल डेसिडियस, ठीक है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन और माउंटेन फॉरेस्ट, थॉर्नी बुशेस, इनके बारे में तो पढ़ा था। मैंग्रोव Vegetation आपके लिए कुछ नई चीज थी, मैंग्रोव फॉरेस्ट आपके लिए नई चीज थी, तो मैंने वो आपको अच्छे से समझा दिया। I hope चीजें क्लियर हैं और समझ में आई है। फाइन। अब इंपॉर्टेंट चीज, तो Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी सब्जेक्ट्स के टॉप, सब टॉपिक्स, चैप्टर्स, हर चीज बिल्कुल इसी तरह से जैसा वीडियो लेक्चर आपने अभी देखा सिस्टमेटिक वे में अवेलेबल है। मजे की बात, ये सारे video lectures free of cost available है। आपको क्या करना है, आपको घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताना है। फाइन। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम चैप्टर के जो अगले टॉपिक्स हैं कि फॉरेस्ट तो हमने देख लिया, ठीक है, फॉरेस्ट की इंपॉर्टेंस क्या है उसे हम डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर है? किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then, stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे why are forest necessary, forest क्यों जरूरी है, बताइए आप खुद। देखिए बहुत सारे कारण है, एक कारण नहीं है। फॉरेस्ट और हमारे बीच का अगर रिश्ता देखें हम, ठीक है, जो मैंने यहां लिखा है फॉरेस्ट एंड वी, तो अगर हम बात करते हैं तो हम हर मायनों में जंगलों के ऊपर निर्भर करते हैं, ठीक है। हम पेड़ों के ऊपर, पेड़ों से मिलने वाले प्रोडक्ट्स के ऊपर काफी तरह से डिपेंडेंट हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं, देखो अब अगर आप देखोगे तो आप जिस टेबल पे बैठ के पढ़ रहे हो वो टेबल लकड़ी से बना है। लकड़ी कहां से आई, मतलब हो सकता है किसी का प्लास्टिक का टेबल भी हो, लेकिन हम एक जनरल कंसेप्ट ले रहे हैं। तो वो टेबल कहां से आया, वो टेबल आया लकड़ी से। लकड़ी कहां से आई, जंगलों से। तो इस तरह से देखो आप, आप कितने जुड़े हुए जंगल से, डायरेक्टली आपको नहीं दिख रहा, आप हो सकता है कभी जंगल में गए ना हो अपने जीवन में, लेकिन फिर भी हम बहुत ज्यादा कनेक्टेड होते हैं किससे, फॉरेस्ट से। तो अगर हम बात करते हैं why are forest necessary for us, तो forest are an integral part of our life, ठीक है। फॉरेस्ट जो होते हैं तो वो हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग होते हैं, बहुत ज्यादा जुड़े हुए होते हैं हमसे, हम उनके ऊपर काफी हद तक क्या होते हैं, डिपेंडेंट होते हैं, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। क्लियर? तो अगर हम देखें तो forest are very useful us, useful for us. कैसे? तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये है, plant release oxygen that we breathe and absorb carbon dioxide, ठीक है। अब क्या होता है कि हमें क्या चाहिए रहती है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कहां से मिलती है? प्लांट से मिलती है। और उसके बाद में हम जो रिलीज करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, छोड़िए आपने, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड कौन एब्जॉर्ब कर लेता है? प्लांट्स। तो इस तरह से नेचर में एक बैलेंस बना रहता है, ठीक है। तो वो लाइफ सपोर्टिंग गैसेस जो रहती है वो आपको कहां से मिलेगी? प्लांट से। प्लांट्स कहां मिलेंगे? फॉरेस्ट में। तो सिंपल सी चीज है, इस सेंस में हम कह सकते हैं कि forest are very useful for us. आगे क्या है? The roots of the plant bind the soil, ठीक है, thus they control soil erosion. ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, क्या कि जो रूट्स होती है सॉइल, किसकी? The roots of the plant binds the soil. तो एक जंगल में जब पेड़ लगते हैं तो पेड़ों की रूट्स रहेगी, दिखती बात है। अब पेड़ों की जो रूट्स रहती है तो रूट्स क्या करके रखती है? सॉइल को बांध के रखती है। कैसे, मैं समझाता हूं। देखो ये मान लो क्या है, नहीं थोड़ा सा स्लोप बनाते हैं। अब ये स्लोप है, ठीक है। अब यहां पे एक पेड़ लगा दिया आपने, लगाना सभी को एक एक पेड़ लगाना है, क्लियर। तो अब आपने जब पेड़ लगाया तो पेड़ की क्या रहेंगी? जड़ें रहेंगी। अब देखो पेड़ की जड़ें क्या करके रखती हैं, पेड़ की जड़ों में आप देखते हैं तो इस तरह से जड़ें फैली हुई रहती बहुत ज्यादा। तो अब ये इतनी पूरी जमीन जो है, ये वाली पूरी जमीन, ये पेड़ ने अपनी जड़ से क्या करके रखी है, पकड़ के रखी है, रूट से पकड़ के रखी है। अब क्या होगा जब बारिश होगी, अब बारिश हुई बहुत तेज, तो बारिश के पानी में क्या होगा, बारिश के पानी में पॉसिबिलिटी थी कि मिट्टी बह जाती, ठीक है। कब बहती है अभी दिखाऊंगा मैं, लेकिन ये जड़ों के कारण क्या है वो, क्योंकि सॉइल जो थी पूरी वो पकड़ के रखी थी, soil was holded by the roots, तो उसके चलते क्या होता है, सॉइल इरोजन नहीं होता है, ठीक है। तो the roots of the plants bind the soil, ठीक है, thus they control soil erosion, ठीक है। तो सॉइल इरोजन को इस तरह से कंट्रोल किया जाता है। अब एक केस देख लो कि अगर मान लो पेड़ नहीं होते, पेड़ नहीं होते, जड़ें नहीं होती, जड़ें नहीं होती तो सॉइल को किसी ने बांध के नहीं रखा होता। अब अगर बारिश होती बहुत ज्यादा तो ये क्या होता, मिट्टी भी बह के चले जाती पानी के साथ में, स्लोप है ना, मिट्टी भी बह के चले जाती। तो आप सोच लो कि कितनी सारी सॉइल फिर हमारी समुद्र में चले जाती। अब आप सोच रहे होंगे सर समुद्र में चले जाती तो वहां तो आइलैंड बन जाता, लेकिन आइलैंड थोड़ी ना बनता, इतनी भी नहीं जाती, लेकिन जो ऊपर की टॉप सॉइल है वो तो बह जाती। अब टॉप सॉइल बह जाती तो फिर फर्टिलिटी बचती नहीं है। तो उस सेंस में ये हमारे लिए सॉइल, प्रोडक्टिव सॉइल जो रहती है, फर्टाइल सॉइल जो रहती है, उन्हें बचा के रखते हैं जंगल, ठीक है, पेड़। अब अगली चीज क्या है, forest provide us with timber for furniture, ठीक है। देखो अब फॉरेस्ट से हमें कितनी चीजें मिलती है, टिम्बर मिलता है, लकड़ियां मिलती है फर्नीचर बनाने के लिए, कुर्सी, टेबल, चेयर, सारी चीजें मतलब कहां से मिलेगी आपको, टिम्बर से मिलेगी। फिर फ्यूल वुड, फ्यूल वुड क्या होता है, अब जो लोग चूल्हा जलाते हैं, ठीक है, तो जिन लोगों के यहाँ चूल्हा जलता है तो चूल्हा कब जलेगा, जब उनके पास लकड़ियां होगी, तो ये फ्यूल वुड मिलेगा उन्हें, ठीक है। फिर फॉडर, अब जानवरों को कुछ खिलाना है तो अब ऐसा नहीं कि पेड़ काट के खिला दोगे जानवर को, जानवरों को खिलाने के लिए जैसे जो ग्रास वगैरह जो भी है तो वो सारी चीजें पत्तियां जैसे रहती है तो वो आप कहां से लाओगे, जंगलों से, बहुत सारे लोग लाते हैं। अब क्या होता है मेडिसिनल प्लांट्स, तो जड़ी बूटी, दुनिया भर की जड़ी बूटी कहां मिलेगी आपको, जंगलों में मिलेगी। हर्ब्स, लैक, हनी, गम, ठीक है, तो हर्ब्स में भी वही जड़ी बूटी वगैरह, लैक भी एक तरह का क्या होता है, एनिमल के द्वारा प्रोड्यूस किया गया गम होता है। हनी, हनी तो आपको पता है शहद, मधुमक्खी से, मधुमक्खियां कहां जंगलों में अपने बड़े बड़े से बीहाइव बनाती है। तो वो सारी चीजें जो आपको जरूरी रहती है आपकी लाइफ का। देखो हनी कितना जरूरी होता है, गम जरूरी होता है, मेडिसिन जरूरी होती है, ये तो जरूरी पार्ट है। तो उस सेंस में सब कुछ जब फॉरेस्ट से मिल रहा है तो हम क्यों नहीं कहेंगे कि forest are very useful for us, they are very useful for us. आया समझ में? अब देखो, लेकिन ये जब इतने यूजफुल है लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारे चैलेंजेस हैं। मतलब फॉरेस्ट को बचाए रखना या फिर इतनी इंपॉर्टेंस होने के बावजूद भी फॉरेस्ट खतरे में, जंगल खतरे में है। कौन खतरे में डाल रहा है उन्हें देखते हैं हम। तो ये देखो, ये कितने सारे प्रोडक्ट्स हैं, ये सारी जड़ी बूटियां वगैरह मिलती है। क्लियर है? तो पूरा आयुर्वेद जो है वो फॉरेस्ट के ऊपर चलता है। अब आपकी बुक में सुंदर सा एक फोटो दिया, तो देखो oxygen, medicine, shelter, fodder, fuel, sports goods. Bat भी जो देखते हो आप तो विलो, विलो के पेड़ से बनता है बैट, फर्नीचर वगैरह सारी चीजें। रबर भी हमें फॉरेस्ट से मिलती है, पता है आपको रबर फॉरेस्ट से मिलती है। पेड़ों के द्वारा क्या किया जाता है, एक प्रोडक्ट निकाला जाता है लैटेक्स, उससे रबर बनाई जाती है। Timber, natural habitat for wildlife, ये पॉइंट तो हमने शायद मिस कर दिया है यहाँ पे। तो ये क्या होते हैं वाइल्ड लाइफ के लिए, forest are the natural habitat of wildlife, जानवरों का घर है जंगल। अब आप जंगल काट दोगे तो जानवर आपके घर में आने से आके रहेंगे, आपको अच्छा लगेगा आपके घर में हाथी घुस रहा है पता लग रहा है, तो वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, आप किसी का घर खत्म नहीं कर सकते हो ना। तो ये सारी चीजें जो है कितनी इंपॉर्टेंट है लाइफ के लिए, और ये सब कुछ फॉरेस्ट से मिलता है, तो हमें फॉरेस्ट को बचाना चाहिए। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि देयर आर चैलेंजेस, क्या है चैलेंजेस वो समझते हैं। देखो तो चैलेंजेस ये हैं कि जो हमारा नेचुरल Vegetation है, नेचुरल Vegetation की डेफिनेशन मैंने आपको बताई थी, अब आप कमेंट सेक्शन में मुझे वापस से बताओगे, मैं भूल गया हूं, ठीक है। तो नेचुरल Vegetation जो है हमारा, वो नेचुरल Vegetation डिपेंड करता है किसके ऊपर, हमारा नेचुरल Vegetation डिपेंड करता है कि आ, कितना अच्छा फॉरेस्ट है, उतना नेचुरली क्या करने वाले पेड़ वहां पे ग्रो होने वाले हैं। बट ठीक है, unfortunately it is, unfortunately it is being destroyed by, destroyed to a large extent, ठीक है, एक बड़े पैमाने पे हमारे नेचुरल Vegetation को डिस्ट्रॉय किया गया है। किसके द्वारा? तो हमारे ही द्वारा, because of reckless cutting of trees. हम पेड़ काटे जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि पेड़ से हम क्या कर रहे हैं, लकड़ियों से अलग अलग फर्नीचर इंडस्ट्री चल रही है, बहुत सारी बड़े बड़े फर्नीचर हाउसेस चल रहे हैं, ठीक है। हम पेपर बहुत ज्यादा वेस्ट कर रहे हैं तो उस कारण प्रोड्यूस भी करना पड़ रहा है, तो लकड़ियां काटी जा रही है, सारी चीजें हो रही है ना। तो उस कारण से क्या हो रहा है कि रेकलेस कटिंग ऑफ ट्रीज, पेड़ काट रहे हैं, तो उस, उस, उस कारण से क्या हो रहा है कि natural vegetation is being destroyed to a large extent due to this reason. अगला क्या है, हम पोल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं, तो पोल्यूशन के चलते क्या होता है, Climate बदल रहा है, Climate बदल रहा है तो बारिश ज्यादा हो रही है, कम हो रही है, उसका इंपैक्ट कहीं ना कहीं फॉरेस्ट के ऊपर पड़ रहा है, ठीक है। तो इस सेंस में क्या हो रहा है कि फॉरेस्ट के सामने बड़े चैलेंजेस है, फॉरेस्ट को खतरे हैं, और खतरों का मेन कारण अगर आप देखोगे पॉइंट जो मैंने बताया, तो इन सारे मेन, इन सारे कारणों का जो कह सकते हैं कि जो मेन पॉइंट है कि जहां से ये सारे फैक्टर्स अरोज हो रहे हैं, निकल के आ रहे हैं बाहर, वो फैक्टर क्या है, ह्यूमन बींग्स। तो ह्यूमन बींग्स कहीं ना कहीं क्या कर रहे हैं, डिस्टर्ब कर रहे हैं फॉरेस्ट को, नेचुरल Vegetation को, इन सारी चीजों को। क्लियर? अब सोल्यूशन क्या निकल के आ सकता है, देखो तो सोल्यूशंस की अगर बात करें, प्रॉब्लम तो जीवन भर रहेगी, लेकिन ऑप्टिमिस्टिक साइड पर अगर हम देखें तो हमें सोल्यूशन पता होना चाहिए हर चीज का, ठीक है। नहीं पता है तो कोशिश करना चाहिए निकालने की। तो we should plant more trees and protect the existing ones and make people aware of their importance of tree. Simple सी चीज है, देखो आप बाद में आप बोल दो कि आर्टिफिशियल ऑक्सीजन बना लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, वो सब बात की बात है। लेकिन आप अगर जैसे बोलते हैं ना prevention is better than cure, तो आप इस चीज को प्रिवेंट ही कर दोगे कि पेड़ कटे ही ना, तो कितनी अच्छी बात होगी। तो we should plant more trees, पेड़ ज्यादा लगा दो। और क्या करना चाहिए कि जो है पेड़ उन्हें बचा लो। आप लगा नहीं सकते हो मत लगाओ, चलो ठीक है, लेकिन जो है उन्हें बचाओ। एक चीज सुनो, हर बर्थडे पे एक पेड़ लगाना, बहुत सारे लोगों ने बोला होगा आपको कि पहले भी आपने सुना होगा, आप बोल रहे होंगे कि सर आप भी वही बात रिपीट कर रहे हो, लेकिन इस बात को करके देखो, आपको जब आप जैसे अभी आप 10 साल के हो, 12 साल के हो, आज से पेड़ लगाना चालू करोगे, आप जब 22 साल के होगे तो आपको पता लगेगा आपने 10 पेड़ लगाए, उतने पेड़ लगा दिए जितने पेड़ से आप जीवन भर क्या कर सकते हो, सर्वाइव कर सकते हो, ठीक है। तो आपने आपका फर्ज निभा दिया, आप मतलब ऐसा है कि मदर अर्थ को आप एक गिफ्ट देके चले गए अल्टीमेट, तो एक पेड़ जरूर लगाना है, ठीक है। अब और क्या कर सकते हैं, we can have special programs like Van Mahotsav to involve more people in making our earth green. Van Mahotsav जैसे ये बहुत सारे प्रोग्राम्स करते भी हैं अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग तरीके से, ताकि हम क्या करें, पेड़ लगाएं, काफी सारे पेड़ लगाएंगे हम तो उससे क्या होगा, जब काफी सारे हम पेड़ लगाएंगे तो उस पेड़ से एक तरह से लोगों के बीच में एक अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं कि कितना जरूरी है पेड़ों को बचाना, हम हमारे अर्थ को और ग्रीन बना सकते हैं। क्लियर है, ये सोल्यूशन हो गए। आई होप आपको समझ में आया why are forest necessary, forest जरूरी क्यों है, उनको क्या खतरा है, कैसे हम बचा सकते हैं, आ, ये सारी चीजें मैंने आपको बताई है। तो हमारा टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब देखो क्या है, Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स बिल्कुल इसी तरह सारा सब कुछ वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में इजीली अवेलेबल है यूट्यूब चैनल पे भी और, अ, वेबसाइट पे भी। आपको क्या करना है, आपको घर बैठे पढ़ना है, बस सिलेबस कंप्लीट करना है अपना। मजे की बात, ये सारे video lectures free of cost available है। फाइन, अभी अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताइए Magnet Brains के बारे में, फैमिली का पार्ट बनाइए उन्हें भी और हमारी फैमिली को और बड़ा कीजिए। क्लियर? नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं वाइल्ड लाइफ। यहां तक किसी को किसी प्रकार का डाउट है, feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम वाइल्ड लाइफ के बारे में पढ़ने वाले हैं। हमारा जो चैप्टर है क्लास 6 Geography का, ये इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। Chapter India climate vegetation and wildlife. तो Climate के बारे में पढ़ चुके हैं, Vegetation के बारे में पढ़ चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं। अब जो बचा टॉपिक है हमारा वाइल्ड लाइफ, तो इस थर्ड पिलर को हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। क्लियर? देखिए यहाँ पे क्या है, तो हम बात करते हैं अगर वाइल्ड लाइफ की। वाइल्ड लाइफ की बात करने से पहले हम Vegetation की बात करेंगे, क्योंकि जानवर जो है, जैसे वाइल्ड लाइफ में क्या आने वाला है, सारा जानवर आने वाले, सारे सारे जानवर, मतलब छोटा सा एक चूहा से लगा के एक बड़ा सा हाथी तक, सारे सब जानवर वाइल्ड लाइफ के पार्ट हैं। अब वाइल्ड लाइफ के पार्ट है तो वाइल्ड लाइफ आपके छत पे थोड़ी ना मिलेगी, कहां मिलेगी? जंगलों में। तो फॉरेस्ट की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो forest are home to variety of wildlife. जितनी भी तरह तरह की, मैंने बताया चूहे से लगा के हाथी तक सभी प्रकार के जानवर कहां मिलने वाले हैं आपको? जंगलों में, फॉरेस्ट में मिलने वाले हैं, ठीक है। तो India is having thousands of species of animals and a large variety of reptiles. रेंगने वाले जैसे सांप हो गया, लिजर्ड हो गई, ये सारे। रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस मतलब जो पानी में भी रहते हैं, जमीन पे भी रहते हैं, ऐसे जानवर। मैमल्स मतलब जो सीधे जन्म देते हैं अपने ऑफस्प्रिंग को, जैसे आप देखोगे गाय भैंस है तो ये क्या करते हैं, सीधे अपने बच्चे को जन्म देते हैं, अंडे वंडे नहीं देते ना। मैमल्स, बर्ड्स, ठीक है, इंसेक्ट, वर्म्स, ठीक है। तो ये इतने सारे जितने भी अलग अलग स्पीशीज हैं एनिमल्स के, सारे रेप्टाइल्स भी, मैमल्स भी, एम्फीबियंस भी, सारा सब कुछ क्या किया जाता है देखें तो ये वाइल्ड लाइफ का पार्ट बनता है। और India में सारी वाइल्ड लाइफ है, क्लियर। अब अगर वाइल्ड लाइफ है तो क्या क्या है, कहाँ कहाँ है, चलो इसके बारे में एक छोटा सा ब्रीफ देखते हैं हम। तो the tiger is our national animal. Wild life में सबसे इंपॉर्टेंट जैसे हम क्या देखते हैं, टाइगर। टाइगर यानी क्या होता है, बाघ होता है। हम टाइगर को शेर बोल देते हैं, शेर तो लॉयन होता है, क्लियर है। तो टाइगर को क्या कहते हैं, बाघ। तो the tiger is our national animal, tiger हमारा नेशनल एनिमल है। फिर Gir forest in Gujarat is home of Asiatic lions, ठीक है। एशियाटिक लॉयंस क्या है कि ये एशिया में जो लॉयन पाए जाते हैं वो, और गिर फॉरेस्ट एक लास्ट रिजॉर्ट बचा है उनका, ठीक है। यहाँ पे देखो तो ये आ, आ, क्या बोलते हैं, लॉयन किंग वाला लॉयन है यहाँ पे, क्लियर। तो ये गिर फॉरेस्ट में इस तरह के एशियाटिक लॉयंस पाए जाते हैं जो थोड़े से क्या होते हैं, बब्बर शेर की तरह होते हैं, क्लियर। फिर अगर आप बात करें तो दूसरे और भी बहुत सारे जानवर हैं हमारे यहाँ, कौन कौन से हैं, तो elephants and one horn rhinoceros. One horn rhinoceros एक सिंग वाला मैंने आपको पहले फोटोग्राफ दिखाई थी, तो एक सिंग वाला जो राइनोसोरस है जो असम में पाया जाता है। तो elephants one horn rhinoceros roam in the forest of Assam, ठीक है। इसके अलावा एलिफेंट देखोगे तो साउथ India में भी बहुत सारे एलिफेंट देखने को मिल जाएंगे आपको। ये सारे जानवर हमारे कहाँ रहते हैं, ये सारे जानवर India के अलग अलग पार्ट्स में देखने को मिलते हैं। Camel and wild asses are found in Great Indian Desert. Great Indian Desert जो है हमारा थार डेजर्ट, तो थार डेजर्ट में ऊंट पाए जाते हैं, जंगली गधे पाए जाते हैं, ठीक है। तो जंगली गधे पाए जाते हैं, ऊंट पाए जाते हैं। फिर एलिफेंट, मैंने आपको बताया कि साउथ India में और आसाम वगैरह में एलिफेंट्स भी देखने को मिलते हैं। फिर अगली चीज क्या है, तो wild goats, snow leopards, bears etcetera are found in Himalayan region. अब बात करते हैं हिमालयन रीजन जहां पे Climate चेंज हो जाता है, जैसे डेजर्ट में Climate अलग है तो वहां पे आपको क्या मिलेंगे, कैमल मिलेंगे, लेकिन कैमल वही आपको हिमालय पे थोड़ी ना लेके जाएंगे, तो वहां पे याक वगैरह होंगे, वाइल्ड गोट होती है, स्नो लेपर्ड बारिश मतलब क्योंकि दे, देखा जाए तो क्या रहता है कि वहां पे जो पहाड़ है, पहाड़ पूरे स्नो से ढके हुए रहते हैं, तो वहां पे स्नो लेपर्ड्स मिलते हैं, ठीक है, व्हाइट कलर के रहते हैं हल्के से, क्लियर। तो स्नो लेपर्ड्स वगैरह, बियर वगैरह, ये सब कुछ हिमालयन रीजन में मिलते हैं। अब आगे देखो अगर तो India is equally rich in bird life. ऐसा नहीं कि सिर्फ बड़े जानवर ही है, हमारे यहाँ पक्षियां जो होते हैं, ठीक है, तो बहुत सारे तरह तरह के पक्षी भी मिलते हैं। तो the peacock is our national bird. हमारे यहाँ जो हमारा नेशनल बर्ड है, ठीक है, मोर है वो पिकॉक। पिकॉक देखा है आप सभी लोगों ने, तो पिकॉक हमारा नेशनल बर्ड है। Other common animals are parrot, ठीक है, पिगन्स, ठीक है, मैना, गीस, बुलबुल एंड डक। तो ये सारे जानवर भी और पाए जाते हैं, मतलब ये सारे पक्षी भी और पाए जाते हैं, ये भी वाइल्ड लाइफ का इंटीग्रल पार्ट है। Bird sanctuaries have been created to Give birds their natural habitat. अब क्या होता है, देखो ये पक्षी हैं, लेकिन पक्षी, पक्षियों को भी प्रोटेक्शन देना जरूरी है ना, तो हम क्या कर रहे हैं, प्रोटेक्शन के लिए, उनके प्रोटेक्शन के लिए बर्ड सेंचुरीज बनाते हैं। बर्ड सेंचुरीज में आप क्या कर रहे हो, आप ह्यूमन इंटरफेरेंस को कम करते हो और स्पेसिफिकली देखते हो कि हाँ यार ये तालाब है, यहाँ पे माइग्रेटरी बर्ड्स उड़ के आते हैं, तो हम उन्हें क्या देते हैं, प्रोटेक्शन देते हैं। तो bird sanctuaries have been created to give birds their natural habitat, ठीक है, उनका नेचुरल हैबिटाट बनाने के लिए हम उन्हें मतलब एक नेचुरल, नेचुरली देखो हम ऐसा तो नहीं है कि नेचर बना सकते हैं, लेकिन जो नेचर में है उसे प्रोटेक्ट करके उनके लिए एक नेचुरल हैबिटाट तो क्रिएट कर ही सकते हैं। तो वैसे बर्ड सेंचुरीज वगैरह बनाई जाती है। आगे देखिए क्या है, तो अब देखो there are several hundreds of species of snakes found in India. India में स्नेक्स भी जैसे कोबरा है, क्रेट है, ठीक है, आर इंपॉर्टेंट अमंग देम। तो ये कोबरा, कोबरा सबसे जहरीला सांपों में से एक होता है। वैसे ये क्या होता है, क्रेट जो है, तो ये सांप कहाँ, बंगाल वाला जो एरिया है वहां पे देखने को मिलता है, इंडियन क्रेट जो रहता है, ये भी एक बहुत जहरीला सांप होता है। तो वैसे ही क्या है, बहुत सारे स्नेक्स की भी अलग अलग वैरायटी हमारी इंडिया में है। अब लेकिन देखो मैंने आपको जितनी वाइल्ड लाइफ बताई, जैसे मैंने आपको Vegetation बताया था कि हमारा इतने फॉरेस्ट है, इतना यूजफुल होता है, तो लेकिन समस्याएं हैं, वाइल्ड लाइफ को भी खतरा है, देयर आर चैलेंजेस, चैलेंजेस हैं। क्या चैलेंजेस हैं? Due to cutting of forest and hunting several species of wildlife of India are declining rapidly. अब क्या हो रहा है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में यहाँ पे जो समझाया क्या कि forest is home to variety of wildlife, जंगल है तभी वाइल्ड लाइफ है, लेकिन अब आप क्या कर रहे हो, जंगल ही काटते चले जा रहे हो, तो वाइल्ड लाइफ कहां से बचेगी बताओ। अब जंगल नहीं रहेंगे तो वाइल्ड लाइफ कहां से आएगी, और उसी के चलते क्या है, चैलेंज यही है, due to cutting of forest and hunting several species of wildlife of India are declining rapidly. और इसी कारण से बहुत तेजी से क्या हो रहा है कि बहुत सारी स्पीशीज हमारी कंट्री की खत्म हो गई है। इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है, ठीक है, अब सोल्यूशन क्या निकाल सकते हैं, जैसे प्रॉब्लम है, मैंने पहले ही बताया आपको, प्रॉब्लम है लेकिन हमें सोल्यूशन देखना है। तो steps for protection of wildlife, क्या स्टेप्स ली जा सकती है, स्टेप्स टेकन या फिर steps which we can take for the protection of wildlife are mention below. क्या क्या है, तो many national parks, sanctuaries and biosphere reserves have been set up. बहुत सारे नेशनल पार्क्स, ठीक है, नेशनल पार्क्स के साथ साथ सेंचुरीज, सेंचुरीज के साथ साथ में बायोस्फीयर। तो ये क्या है, देखो अब आप बड़ी क्लासेस में ना समझोगे नेशनल पार्क क्या होता है, बायोस्फीयर क्या होता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या होती है। बाकी अभी के लिए इतना समझ लो कि ये क्या किया जाता है, जैसे एक कोई जंगल है तो जंगल को गवर्नमेंट स्पेशली रिकॉग्नाइज कर लेती है कि यार ये एरिया जो यहाँ पे ह्यूमन बीइंग ज्यादा इंटरफेयर ना करें, ठीक है, यहाँ हमने इन जानवरों को क्या दिया है, प्रोटेक्शन दिया है। तो उस पर्पज से क्या किया जाता है, जानवरों को प्रोटेक्शन देने के लिए आप किसी फॉरेस्ट एरिया को डिक्लेयर कर देते हैं national park, wildlife sanctuary या फिर बायोस्फीयर रिजर्व। तीनों अलग चीजें होती है, आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे और इनके बारे में। तो the government has also started project tiger and project elephant to protect these these animals. अब क्या होता है, गवर्नमेंट पायलट प्रोग्राम्स चलाती है। पायलट प्रोग्राम्स में क्या करती है, तो जैसे प्रोजेक्ट टाइगर, तो प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट किया गया था टाइगर्स को प्रोटेक्शन देने के लिए, प्रोजेक्ट एलिफेंट और इसी तरह से अलग-अलग जानवरों को प्रोटेक्ट देने, प्रोटेक्शन देने के लिए प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। तो ऐसे क्या किए जाते हैं, गवर्नमेंट के द्वारा पायलट प्रोग्राम चलाए जाते हैं जिसमें गवर्नमेंट उनकी पॉपुलेशन बढ़ाने का प्रयास करती है, ठीक है, उन्हें प्रोटेक्शन देती है, ये सारी चीजें करती है गवर्नमेंट। फिर क्या है, वी शुड रिफ्यूज। देखो हमें ये देखना है कि what steps we can take या फिर what steps are being taken. तो यहाँ पे हम भी एक कुछ छोटा सा काम कर सकते हैं। We should refuse to buy things made from parts of the bodies of animals such as their bones, horn, fur, skin and feathers. ठीक है, तो जो एनिमल के बॉडी पार्ट से बने हुए प्रोडक्ट्स रहते हैं, हम उन्हें खरीद रहे हैं इसलिए जानवरों को मारा जा रहा है। अगर हम उन प्रोडक्ट्स को खरीदना बंद कर देंगे तो जानवरों को मारा नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो प्रोडक्ट का फिर करेंगे क्या, अचार तो डालने से रहे। तो उस सेंस में क्या है, जैसे जो एनिमल प्रोडक्ट्स, जैसे आप देखोगे बहुत सारे जैकेट्स वगैरह एक्सपेंसिव जो होते हैं, शूज होते हैं, या फिर कुछ शोपीस होते हैं, जो क्या होता है कि किसी ना किसी एनिमल प्रोडक्ट से बना हुआ रहता है, एनिमल मतलब एनिमल के बॉडी पार्ट से बना हुआ रहता है, जैसे bones, horns, fur, skin, feathers. तो ये प्रोडक्ट हमें नहीं खरीदना चाहिए, ये प्रोडक्ट हमें क्या कर देना चाहिए, खरीदना बंद कर देना चाहिए, ताकि उनकी जो जिस कारण से उन्हें उन, एनिमल्स को मारा जाता है उनके बॉडी पार्ट्स को ऑब्टेन करने के लिए, जब हम प्रोडक्ट ही नहीं खरीदेंगे तो एनिमल्स को कोई नहीं मारेगा, ठीक है। So this was all about हमारा जो चैप्टर का ये वाला टॉपिक था वाइल्ड लाइफ, थर्ड पिलर जो था वो हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। क्लियर? आपने Magnet Brains पे आपकी Geography 6th Geography, ठीक है, पूरी कंप्लीट कर ली। अब फोर्थ से लेके ट्वेल्थ तक के सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं। तो अब आप सेवन्थ में जाएंगे तो सेवन्थ में भी आप क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, अपना सिलेबस पूरा कंप्लीट कर सकते हैं, आपको सेवन्थ का सिलेबस रेडी मिलेगा। फाइन, तो ये यहाँ पे आपका 6th Geography भी कंप्लीट होता है। All the best for your exams, काफी अच्छे से एग्जाम देना है आपको, ठीक है, मन लगा के पढ़ाई करना है, जितना रिवाइज कर सकते हो उतना रिवाइज करना है। और इंपॉर्टेंट चीज क्या है, बुक रीड करो, बुक रीडिंग इज मस्ट। जितना बुक रीड करेंगे आप उतना आप क्या होते चले जाओगे, एक्सेल करते चले जाओगे आपके सारे सब्जेक्ट्स में। I hope you enjoyed the video lectures. सारे चैप्टर्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं 6th Geography के। लास्ट चैप्टर था, लास्ट टॉपिक था थ्योरी पार्ट पे, ये भी कंप्लीट हुआ है। बचा क्या है, तो बचे हैं NCERT सॉल्यूशंस। NCERT सॉल्यूशंस को हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में कंप्लीट करने वाले हैं। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम NCERT सॉल्यूशंस डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के, और उसी के साथ हमारा चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट होने वाला है। फाइन, किसी प्रकार के डाउट है feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.